हेलो दोस्तों, तो वापस स्वागत है आपका समग्र बैच में। हम लोग बात कर रहे हैं इस आज़ादी की लड़ाई की, तो हम Spectrum की पढ़ाई कर रहे हैं और जो है मॉडर्न इंडिया एक्चुअली पढ़ रहे हैं। और हम लोग आ गए चैप्टर नंबर 18 पे, काफी दूर निकल आए हम लोग। तो Simon Commission and the Nehru Report, right, ये थोड़ा सा आज हम समझेंगे कि हाँ बैकग्राउंड क्या है, क्यों हो रहा है। Simon Commission, Nehru Report क्या है, समझते हैं। तो तीन चीजें देखेंगे इसमें। एक तो पहली बात Simon Commission आया ही क्यों है, बैकग्राउंड एटसेट्रा क्या है। दूसरी हम बात करेंगे कि इंपैक्ट क्या हुआ Simon Commission का, और तीसरा ये Nehru Report क्यों लिखी गई है ना, क्या है ये, ये भी समझने की कोशिश करेंगे। तो मैं Abhishek Srivastava, core faculty PW OnlyIAS, मैं आपको जो है हिस्ट्री और कल्चर पढ़ाता हूँ, राइट है ना। बाकी आप मेरे बारे में यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो पहले टेकअप करते हैं Simon Commission और उसका बैकग्राउंड, राइट। उसके पहले मैं आपको याद दिलाऊं कि हम लोग कहाँ पे थे। तो हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि भाई 1917 में, थोड़ा सा पीछे चलते हैं, 1917 में एक अगस्त डिक्लेरेशन आया था, अगस्त डिक्लेरेशन मॉन्टेक का, राइट। उसी के तहत 1919 में रिफॉर्म्स भी आए थे, government of India, government of India act 1919, जो कि कह रहा था कि हाँ भाई हम जो है, हम क्या रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट कुछ आपको देना चाह रहे हैं, धीरे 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 कोई रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट प्रोग्रेसिव रियलाइजेशन के साथ हमको दी जा रही है। और 1919 इसके इस रिफॉर्म में दयारकी की बात करी गई थी, ऐसा हम लोगों ने पढ़ा है, अभी फिर देख लेंगे एक बार जल्दी से, राइट। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 दयारकी का डिस्कशन था कि प्रोविंसेस में थोड़ा सा हमको रिजर्व सब्जेक्ट, ट्रांसफर सब्जेक्ट का गेम एक दिया गया था कि ट्रांसफर सब्जेक्ट में हम लोग अपने हिसाब से जी सकते हैं। प्लस यहां पे यह भी लिखा हुआ था कि हम 10 साल बाद रिव्यू करेंगे, रिव्यू आफ्टर 10 इयर्स, ऐसा करके इन्होंने लिखा था, राइट। मतलब टेक्निकली 1929 में, 1929 में we are expecting some review, कोई तो आएगा, राइट, जो इसको रिव्यू करेगा और कहेगा हमने अच्छा परफॉर्म किया कि नहीं किया, हम फेल हो गए, पास हो गए, क्या हुआ, राइट, और अकॉर्डिंगली हम हम लोग को थोड़ी सी और पावर दी जाएगी, है ना। ऐसा कुछ यहां पे माहौल क्रिएटेड है 1919 में। Now before we go back to review and Simon Commission and all, कुछ कमीशन, ये जो रिफॉर्म है, ये जो मोंटफोर्ड रिफॉर्म जिसे हम कहते हैं, राइट, दिस मोंटफोर्ड रिफॉर्म की वजह से, मोंटफोर्ड रिफॉर्म, कुछ और कमीशंस भी आए थे, पहले उनकी बात कर लेते हैं, उसके बाद इस मुद्दे पे वापस आएंगे। तो इसी रिफॉर्म के तहत 1923 में एक ली कमीशन आया, 1923, 1923 ली कमीशन। इस कमीशन का मुद्दा यह है कि जो उस समय का सिविल सर्विसेज है, राइट, यूपीएससी, यूपीएससी तो था नहीं उस समय, लेकिन उस समय का जो सिविल सर्विसेज है उसमें इंडियंस को एंट्री वगैरह कैसे दी जाए, राइट, है ना, कि हाँ जो है इंडियंस की एंट्री कितनी होनी चाहिए, क्या होना चाहिए समथिंग। तो मोंटफोर्ड रिफॉर्म क्या है कि जगह जगह की चीजें फिक्स कर रहा है कि आर्मी में इंडियंस होने चाहिए, राइट, एग्रीकल्चर का रिफॉर्म होना चाहिए, राइट, प्लस सिविल सर्विसेज का रिफॉर्म होना चाहिए, Indianisation of the civil services होना चाहिए। तो इस तरह का मोंटफोर्ड रिफॉर्म का एक कमीशन क्या है, ली कमीशन, इसका बाय प्रोडक्ट है ली कमीशन, राइट। तो सबसे पहले एक बार ली कमीशन देखते हैं, 1923 का ली कमीशन। इनफैक्ट इसी में एक और बात भी आप लिख सकते हैं कि 1922 में पहली बारी, 1922 पहली बार सिविल सर्विसेज का एग्जामिनेशन इंडिया में भी हुआ, अब तक क्या था, सिविल सर्विस का एग्जाम सिर्फ और सिर्फ ब्रिटेन में होता था, लंदन में होता था, बट अब ये इंडिया में भी हुआ है, ये बहुत बड़ी बात थी। तो 1922 में कुछ रिफॉर्म ऑलरेडी हो चुका है कि हाँ कम से कम एग्जाम होने लगा है, ली को भेजा गया है देखने के लिए कि हाँ भाई कैसे इंडियनाइजेशन होगा। तो let's understand Lee commission first before we go further, right. So Lee commission है ना, ये टॉपिक साइड टॉपिक्स पहले खत्म कर देते हैं। तो ये कह रहे हैं कि हाँ जो है इंडियन सिविल सर्वेंट्स होने चाहिए, इंडियन सिविल सर्वेंट्स की तादाद काफी ज्यादा होनी चाहिए, राइट। ऐसा, ऐसा ये यहाँ पे मानते हैं। तो ये कहते हैं कि कुछ नहीं तो जो है मिनिमम, मिनिमम जो है, आ, eventually he wants to achieve 50-50, कि 50% इंडियन हो और 50% क्या हो, ब्रिटिशर्स हो। तो कह रहे हैं this is also called as royal commission on the superior. उस समय क्या बोलेंगे, आईएएस सर्विसेज जो है एकदम टॉप सर्विसेज, सुपीरियर सर्विसेज। तो कह रहे हैं this is the royal commission on the superior civil services, right, है ना। और डिस्कस ये करना है कि जब यूपीएससी में हायरिंग हो तो कितने यूरोपियंस या कितने ब्रिटिश हायर करे जाएं और कितने इंडियंस हायर करे जाएं, इस तरह का यहां पे पूरा डिस्कशन है अंडर दिस ली कमीशन। तो कमीशन कहता है कि जो है this, this commission will talk about कि फोर्टी परसेंट, 40% क्या होने चाहिए, ब्रिटिश होने चाहिए, 40% इंडियन होने चाहिए और 20% Indians promoted from the provincial services. मतलब इसको मैं अगर वापस लिखूं, इसको आप यहां पे नोट कर सकते हैं, तो what they are saying is कि हाँ भाई जो है 40% ब्रिटिश, 40% इंडियन, ये डायरेक्ट एंट्री है। और आज के हिसाब से अगर आप देखो तो जैसे स्टेट पीएससीज होता है तो 20% स्टेट पीएससीज प्रोविंशियल जो है, प्रोविंशियल वहां से प्रमोट होकर लोग आएंगे और इस तरीके से जो इंडियंस का नंबर है वो बढ़ने लगेगा। तो धीरे धीरे इवेंचुअली थोड़ी पैरिटी आ जाएगी, एटलीस्ट बराबर हो जाएंगे, 50-50 तो हो जाएगा, है ना, तो एटलीस्ट इतना अचीव हो जाएगा। मोन्टफोर्ड रिफॉर्म में कहा गया था कि एटलीस्ट 1/3 इंडियन तो होने चाहिए सिविल सर्विसेज में। तो उसी हिसाब से इन्होंने कहा कि हाँ चलो 40% 60% से स्टार्ट करते हैं, राइट, 40 प्लस 20 से, राइट, वहां से स्टार्ट करते हैं, धीरे धीरे ये नंबर क्या होने लगेगा, बढ़ने लग जाएगा। क्योंकि अभी क्या है, अभी it is totally dominated by the Britishers, right, अभी ये डोमिनेट कर रहे हैं, ब्रिटिशर्स डोमिनेट कर रहे हैं या यूरोपियन डोमिनेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे ली कमीशन ने कहा कि नहीं नहीं, ये डोमिनेशन खत्म होना चाहिए, यहाँ पे इंडियंस की एंट्री होनी चाहिए। तो 1923 का ये ली कमीशन यहाँ पे क्या नंबर्स बढ़ा रहा है, राइट, कह रहा है कि हाँ भाई नंबर्स बढ़ाने चाहिए। दूसरा, दूसरा I will come back to this, दूसरा एक कमीशन आया लिनलिथगो कमीशन, ये भी उसी रिफॉर्म का ही पार्ट है लगभग। तो 1926 में एक लिनलिथगो कमीशन आया, this commission is on agriculture, this is the royal commission on agriculture. तो 1926 का लिनलिथगो कमीशन, इस पे भी वापस आते हैं, इसको मार्क करते हैं टाइमलाइन पे। सो वी आर सेइंग कि 1926, 1926 we have one commission called Linlithgow commission.
Linlithgow commission, right. Linlithgow commission is for agriculture, कि रॉयल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर। देखो ये भी रियलाइज तो करते ही हैं कि हाँ जो है हम एग्रेरियन इकोनॉमी है, हमारी बैकबोन क्या है, एग्रीकल्चर क्या है, एग्रीकल्चर है। तो एग्रीकल्चर को इंप्रूव करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर वो वाकई इंडिया को सस्टेन करना चाहते हैं, इंप्रूव करना चाहते हैं, तो then they will have to fix agriculture, right. अब इस, इस कमीशन में कहा गया, इस कमीशन में कहते हैं कि जो है first of all they are laying they are, they are talking about agriculture के सारे aspects, aspects, be it advances, be it loans, be it irrigation, right. ये सारी चीजें आपको फिक्स करनी है, एग्रेरियन इकोनॉमी पूरी तरह से आपको इंप्रूव करनी है, और तभी इस देश में वेलफेयर हो सकता है, प्रॉस्पेरिटी हो सकता है, राइट, तभी ये पॉसिबल है। प्लस एक बहुत जो बात याद करने लायक बात जो है, जो पूछी जा सकती है एमसीक्यू में, राइट, वो ये है कि कह रहे हैं कि इंडियन कैटल को इंप्रूव करने की जरूरत है। फार्मर की एक एडिशनल इनकम कहां से आ रही है, कैटल्स में से आ रही है, और कैटल्स को इंप्रूव करने की यहां पे जरूरत है, और उसके लिए जरूरी है कि हम फॉरेन बुल्स इंपोर्ट करें, राइट, फॉरेन बुल्स इंपोर्ट करें ताकि कैटल की जो ब्रीड है वो बेटर हो सके। ऐसा इस कमीशन ने कहा है, लिनलिथगो कमीशन ने कहा है कि कैटल की जो ब्रीड है उसको इंप्रूव करने की जरूरत है, फॉरेन बुल्स इंपोर्ट करने की जरूरत है। तो ये बात कहां से आई, लिनलिथगो कमीशन से बात आई। Now coming back, so this is Linlithgow Commission where you can write agriculture कि in general agriculture plus plus कम से कम एक फॉरेन बुल लिखे रहो ताकि याद आ जाए तुरंत कि हाँ कैटल की ब्रीड इंप्रूव करने की बात कही थी लिनलिथगो कमीशन में। प्लस हमको ये भी याद आया कि नाइनटीन ट्वेंटीज का दौर है, राइट, है ना, नाइनटीन ट्वेंटीज का दौर अगर हम देखें, ये तो माहौल अंग्रेजी सरकार वाला माहौल चल रहा है कि उन्होंने क्या किया, क्या किया, क्या किया, ये हम बात कर रहे हैं। बट यही है नाइनटीन ट्वेंटीज का दौर अगर हम देखें तो we can, we also understand कि ये हमारा जो दौर था, वापस नाइनटीन ट्वेंटीज, नाइनटीन ट्वेंटीज अगर हम समझें तो नाइनटीन ट्वेंटीज के दौर में गांधी जी ऑलरेडी एक्टिव हैं, गांधी जी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कर रहे हैं, पढ़ चुके हम लोग ऑलरेडी। प्लस हमने एक और बात सीखी कि सोशलिज्म आ चुका है, सोशलिज्म, राइट, सोशलिज्म, और सोशलिज्म आने की वजह से अब इसने एक्टिवेट कर दिया है हमारे यूथ को। तो थोड़ा सा radical side, you know, you can say energy थोड़ा बढ़ रही है अब मूवमेंट में, नेशनलिस्ट लाइंस पे, पॉलिटिकल लाइंस पे एनर्जी बढ़ रही है। तो यूथ, पेजेंट, किसान भाई भी एक्टिवेट हो चुके हैं, और प्लस प्लस हमारे लेबर्स, वर्कर्स, वर्कर्स भी एक्टिवेट हो चुके हैं। तो अब क्या है कि सोसाइटी काफी चार्ज्ड अप है। तो नाइनटीन ट्वेंटीज का दौर अगर हम देखें तो सोसाइटी काफी चार्ज्ड अप है, वो डिमांड कर रही है कि हमको और राइट चाहिए, बेटर जो है बेटर लिविंग कंडीशंस चाहिए, राइट, एग्रीकल्चर में इंप्रूवमेंट चाहिए। इस तरह की डिमांड उन्नीस सौ बीस के दौर में एग्जिस्ट कर रही है।
इसी दौर में हम लोग बात कर रहे हैं, इसी दौर में इस तरह का पॉलिटिकल रिफॉर्म भी हो रहा है, राइट है ना, पॉलिटिकल रिफॉर्म। अब ये कहीं ना कहीं दोनों चीजें मैच कर रही हैं कि जिस तरह की डिमांड 1915 के बाद चालू हो चुकी है, 1920 में और ये जो है पीक कर रही है, तो उस हिसाब से definitely there is a demand कि हाँ जो है इंप्रूवमेंट होना चाहिए। और ये कहीं ना कहीं जो है हमें रिफॉर्म्स में दिखाई भी दे रहा है कि अंग्रेज मजबूर हो गए, अपनी खुशी से नहीं, मजबूर हो गए कि हमें कुछ कुछ इस तरह का रिफॉर्म करना पड़ेगा, इंडियनाइजेशन ऑफ सर्विसेज करना पड़ेगा, एग्रीकल्चर में जो है फिगर आउट करना पड़ेगा कि प्रॉस्पेरिटी है कैसे आएगी, किसान कैसे इंप्रूव करेगा अपनी लिविंग कंडीशंस, ये सारी बातें भी यहाँ पे चल रही। अब इसी माहौल में इसी माहौल में हमें एक और बात याद आई कि हम लोगों ने पढ़ा था स्वराज पार्टी, तो ये ये समा स्वराज पार्टी का भी है। स्वराज पार्टी, सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, ये लोग कहां बैठे हुए हैं? ये लोग लेजिस्लेचर में बैठे हुए हैं, सेंट्रल लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर। एंड जब ये सेंट्रल लेजिस्लेचर में है, यानी कि पार्लियामेंट में भी अपना अब दबदबा है, हमारे पॉलिटिशियंस ने एक नया फ्रंट ओपन कर दिया है, तो अब उसकी वजह से, उसकी वजह से there is a demand. Swaraj party या हमारे लेजिस्लेचर जो बैठे हैं पार्लियामेंट में, member of parliament, they are demanding, they are saying कि हाँ ये जो दयारकी जो आप देके गए हैं, है ना, ये वाहियात है, फर्जी है। तो स्वराज पार्टी के डिमांड है कि हाँ ये किसी किसी लायक का जो है यू कैन से आपने रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट हमको नहीं दिया है, इसको जल्दी से रिव्यू करो, इसे जल्दी से फिक्स करो। तो माहौल ऑलरेडी रिफॉर्म का है, उसमें ये पुश किया गया कि ये बेकार सा कॉन्सेप्ट आपने हमको दे दिया है, it is very very important कि आप इसको फिक्स करिए। और इसी वजह से because of the push from the Swaraj party and the other parliamentarians, एक नई कमेटी आती है which is Muddiman committee. तो 1924 में वी हैव, तो टेक्निकली देखो रिव्यू 1929 में होना है, but because of parliamentarian push 1924 में कमेटी आती है which is Muddiman committee. Muddyman committee, Muddiman committee, जो कहना कहो, मडीमैन कमेटी। तो फिलहाल तो now Muddiman committee, now Muddiman committee क्यों आई 1924 में? Because of this push from the Indians कि हाँ भाई रिफॉर्म वाहियात है। This is called as report of the reforms, report of the reforms inquiry committee. Reforms के ऊपर इंक्वायर करने के लिए एक कमेटी बनाई गई। अब इसमें इंडियंस भी हैं, इसमें जो है, इसमें शफी भी हैं, मोहम्मद अली जिन्ना भी हैं, तो इसमें काफी सारे इंडियंस भी बैठे हैं यहाँ पे। और नाउ इस कमेटी में एकदम जो है यू नो नौ लोग ओवरऑल है, और इसमें बाय मेजॉरिटी, मेजॉरिटी ये डिसाइड होता है कि अभी 1919 का रिफॉर्म था, पांच साल हुए हैं, पांच साल 1924, तो दे डिसाइडेड कि अभी जो टाइम बीता है वो बहुत ही कम बीता है, ये पांच साल में क्या ही बताएं। अभी रिफॉर्म आया 1919 के एंड तक, नवंबर दिसंबर समवेयर, उसके बाद हमने उसको समझा, फिर इलेक्शन हुए, फिर जो है आप लोग पार्लियामेंट तक पहुंचे, प्रोविंसेस में कुछ कुछ जो है यू नो सरकारें बनी, तो अभी कितना ही समय बीता है जिसके ऊपर कहा जाए कि दयारकी बेकार है, राइट है ना, कुछ ऐसा बहुत सेंस नहीं बन रहा। तो that was that was the reason कि इट वाज डिसाइडेड कि टाइम लैप्स इज टू लेस, अभी समय जो बीता है वो बहुत ही कम है, and that is the reason we should wait. वो उन्नीस सौ उनतीस में जो आने वाला है, we should wait for that.
तो मोदीमैन कमेटी का फाइनल रेजोल्यूशन ये आया कि हाँ we should wait, we should wait for this review जो भी यहाँ पे होने वाला है। तो ये हो गया साइड सारा डिस्कशन कि हाँ भी माहौल क्या था, माहौल रिफॉर्म्स वगैरह का भी डिस्कशन माहौल है, प्लस हम ये समझ रहे हैं इंडियन साइड में अगर हम देखें तो हाँ चार्ज अप माहौल है, राइट है ना। यहाँ पे ऑलरेडी, ऑलरेडी मैं आपको याद दिलाऊं तो कंस्ट्रक्टिव वर्क, गांधी जी ने कहा था कि इनिशियल स्टेज में हमने बात करी नॉन कॉपरेशन की, और फिर कंस्ट्रक्टिव वर्क चालू है, तो लोग, लोग इस मूवमेंट का हिस्सा बन रहे हैं, यस कंस्ट्रक्टिव वर्क भी चालू है, प्लस यूथ पेजेंट वर्कर्स, तो बहुत सारी जो है यूथ की ऑर्गेनाइजेशंस, पेजेंट की ऑर्गेनाइजेशन, पीजेंट्स वर्कर्स की ऑर्गेनाइजेशन, ये सारी यहाँ पे क्रिएट हो रही है, ट्रेड यूनियंस क्रिएट हो रहे हैं, तो माहौल भी है। अब ऐसे माहौल में, अब अब आते हैं Simon Commission को। ऐसे माहौल में, ऐसे माहौल में इनको याद आया कि देखो 10 साल बाद जो है हमको रिव्यू करना है, बट ब्रिटेन में सरकार किसकी है? ब्रिटेन में सरकार है इस समय कंजर्वेटिव गवर्नमेंट की। अब जरा माहौल समझते हैं, ब्रिटेन का माहौल समझते हैं, इंडिया का माहौल हमने समझ लिया, ब्रिटेन का माहौल। ब्रिटेन में, ब्रिटेन में इस समय प्राइम मिनिस्टर हैं स्टैनले बैडविन, स्टैनले, राइट, और, और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है जो हमसे डीलिंग करते हैं वो है लॉर्ड बिरकिनहेड, लॉर्ड बिरकिनहेड, राइट। तो लॉर्ड बिरकिनहेड और स्टैनले बैडविन, ये दो लोग हैं, ये दोनों ही बिलोंग करते हैं कंजर्वेटिव पार्टी। मतलब सरकार किसकी है इस समय ब्रिटेन में? कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार है। अब कंजर्वे-, कंजर्वेटिव पार्टी को लग रहा है कि हमारी सरकार बहुत जल्दी चली जाएगी, उन्नीस सौ उनतीस तक तो हमारी सरकार चली जाएगी, and it is very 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 important कि जिसके पहले की सरकार चली जाए और यहां पे लेबर पार्टी आ जाए, उसके पहले हमको एक बार, एक बार जो है ये जो रिफॉर्म्स का रिव्यू है ये कर देना चाहिए, रिफॉर्म्स का रिव्यू, क्योंकि हम देखेंगे आगे जाके सरकार चली जाएगी और लेबर पार्टी में है रैमसे मैकडोनल्ड, ये पीएम बनेंगे, right, he will become PM, PM बन जाएंगे नए पीएम। अब क्या है कि ऐसा जाना जाता है कि लेबर पार्टी थोड़ा सा प्रो इंडिया है, प्रो इंडिया, और ऐसा ना हो कि अगर ये पावर में है और इन्होंने अगर ये रिव्यू किया, रिफॉर्म्स रिव्यू किया, तो हमको बहुत सारी पावर दे बैठे, सही में रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट ना दे बैठे, राइट है ना, तो बहुत ज्यादा पावर ना दे बैठे, ये लोग काफी रिस्पॉन्सिबल माने जा रहे हैं उनकी नजर में, तो ऐसा माना जा रहा है कि हाँ इंडिया को काफी सारे कंसेशन दे देंगे, तो इसके पहले ये लोग पावर में आए, राइट, डिसाइड हुआ कि जल्दी से रिव्यू कर डालो। तो जो 1929 में रिव्यू होना चाहिए था, डिसाइड हुआ ना इसको जल्दी जल्दी से प्रीपोन करो एंड 1927 में ही कर डालो। और 1927 में रिव्यू करने के चक्कर में इन्होंने जल्दबाजी में अपॉइंट करा क्या, Simon Commission.
Simon Commission. तो 1927 में नवंबर somewhere Simon Commission was formed. अब इसमें प्रॉब्लम क्या हो गई, इसमें गलती इन्होंने क्या कर दी, this is this is all India, all all British, all British, सात लोग हैं, सातों के सातों क्या हैं, ब्रिटिश हैं, सातों के सातों ब्रिटिश हैं। ये डिसाइड करने आने वाले हैं, इसको वापस टाइमलाइन पे डालते हैं। तो 1927 नाउ वी नो कि 1927 एक Simon Commission आ रहा है, Simon Commission बनाया गया टेक्निकली क्या करने के लिए, रिव्यू करने के लिए। तो ये नहीं, और ये रिव्यू करने के लिए जो है हो गया Simon Commission यहाँ पे। अब Simon Commission all India all, all British body है, इसमें कोई भी इंडियन नहीं रखा गया। अब ये बात हमको बहुत बुरी लगेगी, क्यों बुरी लगेगी भाई, सोच के देखो कि मान लो मेरा घर है, दिवाली आ रही, मुझे पुताई करानी है, राइट है ना। अब पुताई कराने के लिए मैंने किसी पेंटर को बुलाया है ना, मैं उसे कहने लगा कि ऐसा है ये कलर कर देना, तो उसने कहा एक मिनट क्या ही आप बता रहे हैं, आपको क्या ही पता है, राइट है ना, हम हम पेंटिंग करते हैं, हमको पता है, हम अच्छा पेंट कर देंगे, आप भरोसा रखिए, आप हमें मत बताइए कौन सा कलर करना है, राइट है ना। ये सारी बातें आप अपने पास रखिए कि कलर कहाँ करना है, छत पे क्या होना है, इधर क्या होना है, है ना, ये सारी बातें हमें नहीं हमें नहीं जाननी है आपसे, हम अपने हिसाब से पेंट करके चले जाएंगे, क्या हमें अच्छा लगेगा, हमारा ही घर है, पैसा भी हम ही दे रहे हैं, राइट। उसके बाद जो है उसके बाद जो है आप कह रहे हो कि नहीं नहीं जो है यू नो पेंट आप अपनी मर्जी से करेंगे, हमें नहीं अच्छा लगेगा। तो सोचो अगर घर में पेंट कोई अपनी मर्जी से कर दे तो हमें अच्छा नहीं लगता। ये हमारे देश का डिसाइड कर रहे थे कि हाँ जो है रिव्यू कैसा होने वाला है, राइट, क्या क्या रिफॉर्म आने वाले हैं, हमसे पूछ ही नहीं रहे, हम हमारा जो सेल्फ डिटर्मिनेशन का जो हक है, राइट, ये पूरी तरह से इन्होंने छीन लिया। क्या बुरा लगेगा? ये ऑलरेडी चार्ज माहौल था, भी समझा हमने, नाइनटीन ट्वेंटीज का दौर चल रहा है, ऐसे दौर में इन्होंने ये हरकत कर दी कि Simon Commission जॉन साइमन के साथ लोग भेज रहे हैं और सारे के सारे क्या भेज रहे हैं, ब्रिटिश भेज रहे हैं, राइट। इसमें अपने पार्लियामेंटेरियंस की इन्होंने कमेटी बनाई कि हाँ भाई जॉन साइमन इसमें प्रेसिडेंट हैं, प्लस प्लस चार कंजर्वेटिव, दो लिबराइट और एक लिबरल, या दो लिबराइट्स और एक लिबरल, इस तरह की एक पार्लियामेंट्री कमेटी बना के इन्होंने भेज दी हमारे पास कि हाँ जाओ। क्यों क्यों जल्दबाजी कर दी? क्योंकि उनको लग रहा था कि हाँ गड़बड़ हो जाएगी, रामसे मैकडोनल्ड आने वाले हैं, राइट, इसके पहले जो है ये आ जाए और मेरी सरकार चली जाए। इनको लगा कि जल्दी से जल्दी जो है यहां से यहां पे जो है हम अपनी सरकार बना देते हैं, आ, मतलब रिव्यू कर देते हैं, राइट। तो इसलिए उन्होंने फटाफट इसको भेज दिया। नाउ नाउ एज यूजुअल, तो नाउ वी अंडरस्टूड दिस, हमने पढ़ लिया जो है, हमने ली पढ़ लिया है, हमने जो है लिनलिथगो भी पढ़ लिया है, मडिमैन भी पढ़ लिया है। तो now Indian response as as expected, right. बुरा लगेगा, दिस इज यूनानिमस, हर किसी को बुरा लगेगा, ऐसा कौन हो जाएगा जो, मतलब रेयर ही कोई है ऐसा जो कहेगा कि हाँ चलो ठीक है आपको सपोर्ट कर देते हैं, कोई बात नहीं, राइट है ना। ऐसा रेयर कुछ जो है कुछ लोग होंगे जो सपोर्ट करेंगे, बट अदरवाइज 90% लोग जो है, 90% पार्टीज, 90% जनता दिल भी कि हम इस डिसीजन को सपोर्ट नहीं करते, right. So Indian response was immediate and almost almost nearly unanimous कि हाँ भाई जो है फॉरेनर्स हम डिस्कस करेंगे हमारे बारे में, हमारे सेल्फ डिटर्मिनेशन का कोई हक नहीं है, हमारी राय का कोई मतलब नहीं है, तो फिर क्या ही रखा है इसमें, तो क्या हम इसे सपोर्ट कर सकते हैं? नहीं, हम इसे सपोर्ट तो देखो नहीं कर पाएंगे, राइट। तो डिसाइड हुआ कि हाँ इसका सपोर्ट जो है हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। तो नाउ अब यही 1927 में टाइमलाइन आगे जाते हैं।
तो 1927 में इंडियंस इंडियंस ने कहा कि नहीं, हम इसको सपोर्ट नहीं करने वाले। तो दिसंबर 1927 मद्रास में कांग्रेस का सेशन हुआ, दिसंबर 1927। तो नाउ तो इसको ओरिजिनल टाइमलाइन पीछे मैं इसमें ऐड कर रहा हूं या तो दिसंबर 1927 यहीं पे ये लोग नवंबर में कुछ अपॉइंट हुए थे और दिसंबर में ही, दिसंबर 1927 कांग्रेस का एक सेशन हो रहा है मद्रास में। तो मद्रास सेशन, मद्रास सेशन, और यहां पे प्रेसिडेंट हैं एम ए अंसारी, डॉक्टर अंसारी साहब यहां पे प्रेसिडेंट हैं कांग्रेस के। और यहां पर डिसाइड हुआ, मद्रास सेशन में डिसाइड हुआ कि we will boycott the commission, हम लोग कोऑपरेट नहीं करेंगे, हम बिल्कुल भी कोऑपरेट नहीं करेंगे, बिल्कुल सपोर्ट नहीं करेंगे। आप कहेंगे मीटिंग करनी है, चाय पीनी, हम नहीं पिलाएंगे, राइट, मिलेंगे भी नहीं। तो खैर, तो ये कह रहे हैं कि हाँ, we need to boycott at every stage and every form, right, है ना, कि हाँ हम इसे बॉयकॉट करेंगे ही करेंगे, हम इससे बात नहीं करेंगे, हम बिल्कुल सपोर्ट नहीं करेंगे। यहीं पे जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू is like, Jawaharlal Nehru 1920s में ही इज अ सोशलिस्ट, राइट, वो सुभाष चंद्र बोस दोनों ही सोशलिज्म की तरफ इंक्लाइंड है। सो नाउ तो जवाहरलाल नेहरू बिलीव्स कि हाँ इस समय हमें इंडिपेंडेंस की बात करनी चाहिए। बहुत ही रिसेंटली अभी पिछले 2-3 सालों में जो है स्टार्टिंग फ्रॉम 1926 समवेयर, तो 1926-27 जो है नेहरू काफी, जवाहरलाल नेहरू काफी जो है बाहर रहे हैं, रशिया भी होकर आए हैं। और जब वो बाहर थे तो उन्होंने रियलाइज किया इस पूरे कॉलोनियल गेम को, राइट, है ना, कि ये जो कॉलोनी वाला गेम है कि हाँ ये हमारे साथ क्या कर रहे हैं, उनको ये रियलाइज हो गया कि अंग्रेजों का हित और हमारा हित कभी एक प्लेट पे आ ही नहीं सकता, कभी एक साथ हो ही नहीं सकता। तो दैट इज द रीजन कि हमें आजादी ही चाहिए। तो यहां पे जवाहरलाल नेहरू काफी क्लियर हो चुके हैं अपने माइंड में कि we should always and always pitch for independence, he is very clear and that is the reason यहां पे कम से कम सबको जोर जबरदस्ती करके एक, एक जो है एक रेजोल्यूशन पास करा देंगे कि कम से कम इतना कह दो कि इवेंचुअली इंडिपेंडेंस हमारा गोल है, तो कंप्लीट इंडिपेंडेंस ही हमारा इवेंचुअल गोल है। चलो आज मत कहो कि हम इंडिपेंडेंस की लड़ाई कर रहे हैं समथिंग, है ना, डोमिनियन स्टेटस ठीक है मान लेंगे, लेकिन इंडिपेंडेंस हमारा इमीडिएट ना सही, लेकिन कंप्लीट इंडिपेंडेंस ही हमारा गोल है, पूर्ण स्वराज ही हमारा गोल है, ऐसा कम से कम कह दो, गोल तो मान लो। तो ये कम से कम रेजोल्यूशन यहाँ पे इसी गुस्से में पास हो गया कि हाँ लोग नाराज थे ही, हाँ चलो ठीक है, चलो इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस हमारा इवेंचुअल गोल है। तो कॉलेज, कांग्रेस वाज लाइक कि हाँ जो है हम इसके खिलाफ हैं। तो नाउ बाकी सब लोग सपोर्ट करेंगे, हाँ बाकी सारी पार्टीज भी सपोर्ट करेंगी। वी विल सी कि हिंदू महासभा भी सपोर्ट में है, मुस्लिम मुस्लिम लीग भी सपोर्ट में है, बट मुस्लिम लीग यहाँ पे क्या है, दो पार्ट में। एक मुस्लिम लीग का जो है सेक्शन है अंडर जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना, तो जिन्ना वाला सेगमेंट क्या है, कांग्रेस को सपोर्ट कर रहा है, राइट। तो आप देखेंगे कि मुस्लिम लीग यहाँ पे स्प्लिट सी दिखेगी हमें 1927 में। 1927 में हमें दिखेगा कि मुस्लिम लीग दो पार्ट में जाती हुई दिख रही है। एक मुस्लिम लीग है जिन्ना के पास, ये कैलकाटा वगैरह में मीटिंग हो रही है इनकी, तो ये एक अलग फैक्शन, तो मुस्लिम लीग में स्प्लिट हो गया, राइट है ना, स्प्लिट हो गया ऐसा। और एक है सेगमेंट जो है मोहम्मद शफी के पास, तो एक कहा जाता है शफी फैक्शन, एक होता है Jinnah faction, right. Shafi faction जो है, Shafi faction technically is is you can say pro Muslim interest and and pro British, right. हालांकि यहां सरकार को सपोर्ट करके, सरकार के साथ मिलकर जुल के जो भी अचीव किया जा सकता है अचीव किया जाए। तो ये वाला जो ग्रुप है वो इस बात में विश्वास करता है कि हाँ, क्योंकि मुस्लिम लीग है तो definitely Muslim interest is important, and second वो अंग्रेजों के साथ है, अंग्रेजों के साथ जो है हैंड इन हैंड है। दूसरी तरफ जिन्ना वाला जो फैक्शन है, राइट, जिन्ना वाला फैक्शन, जिन्ना वाला faction is is along with या align with Congress, align with Congress. तो ये जो डिमांड है थोड़ा नेशनलिस्ट डिमांड है। तो ये कैसी डिमांड है, ये नेशनलिस्ट लाइंस पे है। और, और प्लस क्या मुस्लिम लीग, मुस्लिम इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है? यस, मुस्लिम इंटरेस्ट भी इंपॉर्टेंट है, नो डाउट, क्योंकि, क्योंकि DNA inherently it is a Muslim League, right, है ना। तो वो तो, वो तो जो है यू कैन से ओरिजिन से ही है, तो हाँ इंटरेस्ट, मुस्लिम इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है, no doubt about that, but उसके पहले, उसके पहले जो है नेशनल इंटरेस्ट आ रहा है, कांग्रेस साथ दोस्ती है, कांग्रेस साथ अलाइनमेंट है, कांग्रेस के लीडर साथ उठना बैठना है, जिन्ना और गांधी जी जो है डिस्कस करते रहते हैं, बातें होती रहती है, राइट। सो जो है नाउ, नाउ वी अंडरस्टैंड कि हाँ इस तरह का स्प्लिट्स आ गया है जिसमें शफी का फैक्शन डेफिनेटली हम अभी पसंद नहीं कर सकते, जिन्ना का फैक्शन हमें लग रहा है कि हाँ ये कांग्रेस के साथ है, ये बहुत अच्छी बात है। तो जिन्ना का फैक्शन जो है, ये जो फैक्शन ऑफ जिन्ना है, ये जो है Simon Commission को सपोर्ट नहीं करेगा वर्सेस साइमन, राइट। और शफी फैक्शन भी लाइक कि नहीं हम प्रो गवर्नमेंट हैं, तो हाँ तो साइमन को हम सपोर्ट कर देंगे, मिल लेंगे भाई, बता देंगे क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। Simon Commission से डिस्कशन यहाँ पे हो सकता है। Other than that, other than that will see कि पंजाब में Unionist Party, right, Unionist Party, then, then you have, you have Justice Party in the South India, right, they, they will they will, they will, they will also be like कि हाँ हम Simon Commission को सपोर्ट करेंगे। तो ये कुछ फैक्शन, एक शफी का फैक्शन, पंजाब की यूनियनिस्ट पार्टी और Justice Party in South, they are the one who will support Simon Commission. Otherwise everybody, be it Hindu Mahasabha, Muslim League under Jinnah, be it जो है अदर पार्टीज है ना, other independents, liberals, right, Tej Bahadur Sapru and all, right, everybody is like कि हम Simon Commission को यहाँ पे सपोर्ट नहीं कर सकते। और हर जगह क्या हुआ, हर जगह प्रोसेशंस होने लगे, जहां जहां साइमन जाने लगे वहीं झंडा फहरा दिया, साइमन गो बैक। लखनऊ में खलीक उस्मान है, राइट, तो उन्होंने एक अलग सा एजेंडा निकाला, उन्होंने कहा पतंग उड़ाओ पतंग, तो लखनऊ में पतंग उड़ रही है और पतंग पे लिखा हुआ है साइमन गो बैक, गुब्बारे उड़ रहे हैं, गुब्बारों पे लिखा हुआ है साइमन गो बैक। तो साइमन भी चौंक गए कि ये क्या ही हो रहा है, हमको गो बैक भेजने के लिए जो है कि कुछ भी करने को तैयार हैं लोग। तो दे, दे फेल्ट लाइक कि हाँ ये बहुत ही बुरा रिस्पॉन्स हमको इंडिया में देखने को मिला है, कोई चाय नहीं पूछ रहा है, कोई समोसा नहीं पूछ रहा है, और जो है ये हर जगह Simon go back, Simon go back चल रहा है, दिस इज वेरी बैड। तो देखो फीलिंग तो देखो कहीं भी जाओ, ऐसा ऐसा गेस्ट जाओ और तुम्हें ऐसा ट्रीटमेंट मिले कि क्यों ही आ गए हो, राइट, आ जाते हो बार बार मुंह उठा के, बुरा लगेगा। तो कुछ वैसा ही साइमन के साथ यहाँ पे हो रहा है, and they, they are feeling very bad over here.
But good for us, it's good. तो हर जगह ब्लैक फ्लैग डेमोन्स्ट्रेशन, हड़तालें हो रही हैं, नारे लगाए जा रहे हैं, साइमन गो बैक, जा जा साइमन, गाड़ी जहां जहां जा रही है पीछे पीछे लोग Simon go back go back, right है ना, कह रहे हैं घर जाओ, नहीं नहीं हम बता के जाएंगे तुम्हें साइमन गो बैक, राइट। तो ये यहाँ पे पूरी तरह से जो है माहौल चालू हो चुका है। नाउ माहौल इसलिए भी जैसा हमने शुरू में समझा था कि हाँ ये नाइनटीन ट्वेंटीज का माहौल है ही ऐसा, राइट। नाइनटीन ट्वेंटीज में we have you can say a lot of जो है पॉलिटिकल अवेकनिंग, राइट है ना, यूथ जाग चुका है सबसे importantly. We have youth leaders like Nehru, Subhash Chandra Bose, right. तो यूथ लीग्स का फॉर्मेशन हो रहा है, नेहरू और सुभाष चंद्र बोस एकदम जो है ये सारी लीग्स को एड्रेस कर रहे हैं, एक साथ जाग रहे हैं, एंड उनको एक मुद्दा भी मिल रहा है कि हाँ भाई ठीक है, बात तो बनती है, इनको तो अपोज करना बनता है। तो एक कुछ करने के लिए काम भी अच्छा सा मिल गया है कि हाँ अंग्रेजों के खिलाफ आवाज उठाई जाए, why not, right. Plus plus जो है सोशलिज्म, जैसे कि मैंने कहा कि हाँ ये सारे लोग जो है तो सोशलिज्म को भी एक अच्छा मौका मिल गया, तो कम्युनिस्ट वगैरह जो है वो भी जो है साइमन के खिलाफ है, यस। तो हम देखेंगे कि हाँ कुछ कुछ नई जो है ग्रुप्स फॉर्म हो रहे हैं, पार्टीज फॉर्म हो रही हैं, जैसे कि पंजाब नौजवान भारत सभा, राइट, विल सी की जो है भगत सिंह भी इसमें एक्टिव है, plus workers and peasant parties, plus Hindustani Seva Dal है कर्नाटका में। तो now these parties are being formed, youth पूरा एक्टिव है, पूरा जोर शोर से आवाज आ रही है कि Simon go back, Simon go back. Now अब अंग्रेज भी बुरा, तो जैसा कि मैंने कहा कि बहुत बुरा लगा भाई, तो अंग्रेज भी एकदम फ्रस्ट्रेट हो गए कि ऐसा कैसे कर दिया इन लोगों ने, हमारे साथ बहुत बेइज्जती हुई हमारे गेस्ट के साथ। तो हर जगह लाठीचार्ज हो रहा है, रिप्रेशन हो रहा है। तो एज यूजुअल जो उनको आता है, जैसे ही जैसे ही Simon Commission ने कदम रखा वैसे ही सारी हड़तालें चालू हो गई, और इसको सप्रेस करने के लिए हर जगह क्या हुआ, लाठीचार्ज, है ना। जहां भी लोग प्रदर्शन लेके साइमन गो बैक करते हुए मिले वहीं पे लाठीचार्ज कराया गया। इसमें इसमें नेहरू जी पे भी लाठियां पड़ी, जीबी पंत हैं, है ना, लखनऊ में इन लोगों ने लाठियां खाई, राइट। प्लस लाला लाजपत राय जी हैं पंजाब में, लाहौर में, इनके ऊपर जो है काफी काफी जो है लाठियां बरसाई गई। अब अक्टूबर 1928, अब लाला जी जो है तिलक जी के जनरेशन के हैं, राइट। सो नाउ तो नाउ अक्टूबर 1928 उनके ऊपर कुछ कांस्टेबल्स ने बहुत सारी लाठियां बरसाई, एंड इसके बाद unfortunately we lost him within one month, right, है ना। तो अक्टूबर 1928 में उनके ऊपर लाठियां बरसी, and by November 17 1928, right, we lost Lala Lajpat Rai. तो लाला लाजपत राय जी ने कहा था कि the blows which fell on me today are the last nails driven into the coffin of the British imperialism, है ना, मेरे ऊपर जो लाठियां पड़ रही हैं ये कुछ नहीं, आपके ताबूत की कीलें हैं, ऐसा करके लाला जी ने कहा था। इनफैक्ट इसी का बदला जो है भगत सिंह लेंगे, राइट, इसी को एवेंज करेंगे भगत सिंह, और हम पढ़ेंगे, हम पढ़ चुके हैं एक्चुअली, जो है हमने बात करी थी, हाँ रेवोल्यूशनरी फेज टू हम पढ़ चुके हैं। तो हमने बात करी थी जो है, हमने बात करी थी सॉन्डर्स मर्डर की, सॉन्डर्स मर्डर, राइट, तो ना भगत सिंह की जो है इसी इसी डेथ का यहाँ पे एवेंज, डेथ को एवेंज किया गया है, बदला लिया गया है बाय भगत सिंह, जो है सॉन्डर्स मर्डर कमिट किया था उन लोगों ने। तो नाउ सीवियर रिप्रेशन भी चालू हो गया जहां भी ऐसा हो रहा था। तो this was the first part जहां पे हमने बात करी कि Simon Commission का बैकग्राउंड और उसके खिलाफ एजिटेशन। तो Simon Commission समझा हमने, बाकी की सारी कमिटीज वगैरह देखी हमने, प्लस इंडियन रिस्पॉन्स हमने समझा और पब्लिक का रिप्रेशन समझा। अब समझते हैं कि इंपैक्ट क्या हुआ। Simon Commission आ तो गया, हमने हड़ताल वगैरह भी कर दी, but impact of the Simon Commission समझते हैं ऑन द नेशनल मूवमेंट, और Simon Commission के एक्चुअल रिकमेंडेशन क्या है ये भी थोड़ा हम देखते हैं कि क्या है यहाँ पे।
तो नाउ तो देखो जो है नाइनटीन ट्वेंटीज में जैसा कि मैंने शुरू में लिखा था कंस्ट्रक्टिव वर्क चल रहा था, राइट। गांधी जी ने क्या कहा था, क्या करो, कंस्ट्रक्टिव वर्क करो। चलो इसका अलग से कर लेते हैं। तो नाइनटीन ट्वेंटीज के दौर में गांधी जी ने कहा था कि भाई सारे लोग क्या करेंगे, कंस्ट्रक्टिव वर्क करेंगे। हम पढ़ चुके भाई बार बातें, कंस्ट्रक्टिव वर्क मतलब, मतलब खादी, स्वराज जो है खादी हो गया, अनटचेबिलिटी पे काम करेंगे, communal harmony, Hindu Muslim unity पे काम करेंगे, ये सारा जो है चीज हम लोग करेंगे एज पर गांधी जी। यहीं पे एक और फ्रंट ओपन किया गया था, पॉलिटिकल फ्रंट, जो कि स्वराज पार्टी ने ओपन किया था, स्वराज पार्टी। बट अब 1927 के एंड से, 1927 के एंड से एक हमको नया मुद्दा मिल गया है, राइट, है ना, कि एजिटेशन अगेंस्ट Simon Commission, ये एक नया मुद्दा मिल गया है। तो कायदे से अब हम लोग वापस कंस्ट्रक्टिव के अलावा वापस हम लोग क्या है, एजिटेशन की तरफ जा रहे हैं, राइट, है ना, कि वापस हमारा जो पॉलिटिकल मूवमेंट है वो, वो रिज्यूम हो रहा है। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बाद हम देख रहे हैं कि अब वापस हमें कोई मुद्दा मिल चुका है, तो हमारा पॉलिटिकल मूवमेंट फिर से रिज्यूम होने लगेगा because of this Simon Commission, right. This is, this is another factor. Then, then हम समझेंगे कि हाँ, इसी Simon Commission को चैलेंज करने के लिए एक Nehru Report भी आएगी, विच शोज कि अब हम ये भी ब्रेनस्टॉर्मिंग करेंगे कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट कैसा होना चाहिए। तो वी विल ब्रेनस्टॉर्म और सोचेंगे कि हमारा जो आगे आजादी के बाद जो इंडिया होगा या अभी, अभी का जो इंडिया होगा उसमें, उसमें किस तरह के रिफॉर्म्स होंगे। तो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट पे हम लोग दिमाग लगाएंगे। ये दो मेजर चीजें हैं जो इस एरा में होंगी। तो Nehru Report आने वाली है, प्लस एजिटेशन अगेंस्ट साइमन, तो हमारे रेडिकल एलिमेंट जो हैं, जो यूथ हैं, राइट, कम्युनिस्ट हैं, वो सारे जाग उठे हैं, हमको एक नया, नया एजेंडा मिल चुका है, नया मुद्दा मिल चुका है। तो हमारी, हमारी यू कैन से जो है, जो मूवमेंट है अगेंस्ट ब्रिटिशर्स, उसमें वापस जान आ गई। Constructive work, background work, political work already चल रहा था, बट वापस जान आ गई है बिकॉज ऑफ दिस साइमन वाला मुद्दा, राइट। छेड़ दिया इन्होंने एकदम, जो है सोते शेर को जगा दिया है। हम समझ रहे हैं कि हाँ, stimulus to the radical forces, socialist जो जैसे सोशलिस्ट, कम्युनिस्ट, एवरीबॉडी, राइट, एक तो ये मिल गया है जहां पर डिमांड अब क्या आ रही है, कंप्लीट इंडिपेंडेंस की डिमांड है। ये भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है कि now we are discussing complete independence, at least complete independence as a goal तो यहीं पे आ गया है, राइट, एज अ गोल तो एक्सेप्ट हो ही गया है। और अभी हम आगे देखेंगे, है ना, maybe in the next chapter will see कि हाँ कंप्लीट इंडिपेंडेंस इमीडिएट गोल बन जाएगा हमारा। अभी क्या बना है, गोल बनाएंगे, हाँ भाई इवेंचुअली बनाएंगे इसको। तो फिलहाल, तो फिलहाल हम देख रहे हैं कि हाँ जो है एक ये बड़ा सा जो है गेम आ गया है, चेंज आ गया है। प्लस कांग्रेस, कांग्रेस को मास एक्शन करने का मौका मिल गया है। प्लस लॉर्ड बिर्किनहेड के बारे में मैंने आपको बताया था कि हाँ वो कह रहे थे कि हम लोग एग्रीड कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना सकते। तो लॉर्ड बिर्किनहेड का स्टेटमेंट है कि हमने इंडियंस को क्यों नहीं इंक्लूड किया, क्यों नहीं पूछा कि Simon Commission में जो है आप लोग भी आइए और बताइए क्या करना है क्या नहीं करना है, बिकॉज उनके हिसाब से भारतीय इस लायक ही नहीं है हाँ कि ऐसा कर सके। और दूसरा, सहमति नहीं हो पाएगी। इतना इतना टेंशन है जो है कम्युनिटीज के बीच में, इतना जो है वाइड यू कैन से जो है बाइफर्केशन है जो है सोसाइटी में, पॉलिटिकली ऑल्सो इतना बाइफर्केटेड है कि हाँ ये लोग कभी एक बात पे एग्री कर ही नहीं पाएंगे। तो इनको Simon Commission में लेने का कोई मतलब ही नहीं था, ऐसा लॉर्ड बिरकिनहेड ने हमको बताया, राइट। तो हमने कहा ठीक है, अगर आपको ऐसा लगता है तो हम बनाएंगे Nehru Report, है ना। तो इसीलिए इसीलिए हमें दिखाना पड़ेगा कि हाँ देखो इंडियन इंडियन यूनिटी है, राइट, है ना। ऐसा कुछ नहीं है कि हाँ ऐसा नहीं हो सकता, पॉसिबल है, राइट। ऐसा ग्रीड कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा सकता है। सो नाउ तो साइड में जो है थोड़ा पढ़ते तो एक तो एक तो ये स्टिमुलस की बात हमने करी कि हाँ भाई क्या फायदा हो रहा है। दूसरा समझते हैं कि हाँ रिपोर्ट में है क्या। सो Simon Commission देखो सबसे ज्यादा अगर सपोर्ट मिला है तो Simon Commission से मिले हैं B R Ambedkar, B R Ambedkar. तो बॉम्बे लेजिस्लेचर ने बी आर अंबेडकर को अपॉइंट किया कि भाई आप असिस्ट करिए Simon Commission को। B R Ambedkar appointed by Simon Commission, right, appointed by Simon Commission कि आप जो है असिस्ट करिए जो है Simon Commission को, बताइए क्या डिमांड्स होनी चाहिए क्या नहीं डिमांड्स होनी चाहिए। तो हम देखेंगे कि हाँ बी आर अंबेडकर यहाँ पे Simon Commission से मुलाकात कर रहे हैं और अपने कुछ कुछ पॉइंटर्स यहाँ पे Simon Commission को बोल रहे हैं। नाउ एक बार पहले मैं 1919 का आपको एक्ट याद दिला दूं फटाफट। 1919 का एक्ट क्या था? 1919 के एक्ट पे हमने बात करी थी कि सेंटर में वाइसरॉय बैठा है, राइट, एग्जीक्यूटिव, और और लेजिस्लेचर हम लोग ने बाई कैमरल कर दिया था। एक एक जो है सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली बनाई थी और एक हमने एक हमने हाउस ऑफ स्टेट्स बना दिया था, राइट, स्टेट्स का बना दिया था जैसे कि राज्यसभा। तो ऐसा बाई कैमरा लेजिस्लेचर हम लोगों ने यहाँ पे बना दिया था। प्लस प्रोविंसेस में हमको याद आया कि यहाँ पे पहले तो डिवीजन कर दिया गया है कि हाँ कुछ सेंट्रल सेंट्रल लिस्ट है, राइट, और कुछ आपकी प्रोविंशियल लिस्ट है। इस तरह से हम लोगों ने बाइफर्केट भी कर दिया था। और उसके अकॉर्डिंगली प्रोविंसेस में हम लोगों ने बात करी थी कि what will happen at the provinces, कि हाँ बंगाल में या फिर मद्रास में या बॉम्बे में प्रोविंसेस में गवर्नर होगा, गवर्नर के नीचे एक लेजिस्लेचर होगा, राइट, प्लस उसके कुछ एग्जीक्यूटिव्स होंगे और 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 जो है मिनिस्टर्स कुछ हायर होंगे यहां लेजिस्लेचर से, मिनिस्टर्स। प्लस ये जो प्रोविंशियल लिस्ट है इसको दो पार्ट में बांटा गया, एक होंगे आपके रिजर्व सब्जेक्ट और एक होंगे आपके ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट्स। ट्रांसफर सब्जेक्ट्स जो देखेंगे वो इंडियन मिनिस्टर्स देखेंगे और जो एग्जीक्यूटिव्स हैं, जो गवर्नर के एडवाइजर्स हैं, वो रिजर्व सब्जेक्ट देखेंगे। इसी को हमने क्या कहा था? इसी को हमने कहा था कि this is nothing but dyarchy.
राइट, दिस इज डायआर्की। तो प्रोविंसेस में डायआर्की आ गई थी, सेंटर में बाई कैमरा लेजिस्लेचर आ गया था, सेंटर में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी इन्होंने हमको नहीं दी थी। इवेंचुअली फाइनली 1919 की रिस्पॉन्सिबिलिटी कहां लाई करती है, ये है रिस्पॉन्सिबिलिटी। प्रोविंसेस में कुछ हमको क्या कर दिया था इन्होंने, ट्रांसफर कर दिया था कि कुछ सब्जेक्ट आप लोग देख लीजिए। इतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी हमको 1919 के एक्ट में दी गई थी। नाउ अब Simon Commission की बात करते हैं, इसकी कॉपी बना लेते हैं। तो बी आर अंबेडकर क्या कह रहे हैं यहाँ पे, बी आर अंबेडकर कह रहे हैं कि सर, सर जो है हमें क्या करना चाहिए, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी दे देनी चाहिए, क्योंकि पिछली बार क्या था, अच्छा एक और बात इसमें, हाँ ठीक है चलो, तो इन्होंने कहा कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी हमको दे देनी चाहिए। एक बात तो इन्होंने ये कही, यानी हर किसी को वोटिंग राइट। तो ये मैं मार्क कर रहा हूं अंबेडकर, ग्रीन में अंबेडकर मार्क कर रहा हूं। तो अंबेडकर क्या चेंजेस सजेस्ट कर रहे हैं, अंबेडकर सजेस्ट कर रहे हैं कि पहले तो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी, क्योंकि अभी जो वोटिंग राइट है वो सबके पास नहीं है, तो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी मतलब हर किसी को वोटिंग राइट होना चाहिए, एक बात, राइट। दूसरी बात ये कह रहे हैं, दूसरी बात ये यहां पे ये कह रहे हैं कि हाँ प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मतलब, मतलब ही सेइंग कि जो रिजर्व्ड सब्जेक्ट है ये भी ट्रांसफर कर दो सर, एग्जीक्यूटिव का कोई मतलब ना रहे, खाली इंडियन मिनिस्टर हो who will be responsible to the legislature. Responsible to the legislature तो खैर पहले भी था, राइट है ना, लेकिन अब सारे लोग रिस्पॉन्सिबल हो जाएंगे टू द लेजिस्लेचर। तो प्रोविंशियल में, प्रोविंसेस में ऑटोनॉमी की डिमांड कर रहे हैं ये कि हाँ ये रिजर्व रिजर्व हटाओ, डायआर्की टेक्निकली हटाओ, राइट, सब कुछ कर दो ट्रांसफर, यानी पूरी तरह से दे दो किसको, इंडियंस को दे दो। तो यहां पे ऑटोनॉमी की डिमांड कर रहे हैं प्रोविंसेस में, ऐसा इन्होंने कहा, राइट है ना, ऑटोनॉमी की डिमांड करी। प्लस कह रहे डायआर्की एट द सेंटर, तीसरी बात इन्होंने कही डायआर्की एट द सेंटर, मतलब कह रहे हैं कि अब यहां पे बदलाव कर दीजिएगा आप, कि यहां पे आप कर दीजिए कुछ ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट और कुछ रिजर्व सब्जेक्ट्स, राइट, और कुछ एग्जीक्यूटिव आपके रिजर्व सब्जेक्ट देखेंगे, कुछ मिनिस्टर्स यहां पे हायर करिए जो कि ट्रांसफर सब्जेक्ट देखेंगे, और ये मिनिस्टर जो है रिस्पॉन्सिबल होंगे लेजिस्लेचर को। तो टेक्निकली व्हाट ही सेइंग कि अब डायआर्की सेंटर पे आ जाना चाहिए। तो पहले आपने क्या किया था, डायआर्की प्रोविंसेस में दी थी, अब प्रोविंसेस पूरा इंडियंस को दे दीजिए, और जो भी आपको एक्सपेरिमेंट करना है, राइट, थोड़ा सा हमको दे के देखिए, तो ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट जो है, ट्रांसफर सब्जेक्ट इतना हमको कम से कम सेंटर पे दे दीजिए, राइट है ना। Dyarchy at the centre, this is something they have, they have demanded over here, right. Now तो ये उनकी जो है मेजर डिमांड थी, बट इसके साथ साथ वो, वो जो है बहिष्कृत हितकारिणी सभा के जो है फाउंडर भी हैं, राइट है ना, और टेक्निकली वो, वो रिप्रेजेंट करते हैं किसको, रिप्रेजेंट करते हैं डिप्रेस क्लास को, वो रिप्रेजेंट करते हैं अनटचेबल्स को। एक ही बात हो गई। इसी को गांधी जी ने आगे हरिजन्स कहा था, गांधी जी कहेंगे। हालाँकि अंबेडकर कभी भी हरिजन वर्ड यूज नहीं करेंगे, बट हाँ वो कहेंगे डिप्रेस क्लास। तो डिप्रेस क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं वो, और यहाँ पे, यहाँ पे वो डिप्रेस क्लास का मुद्दा भी सरकार के सामने उठाएँगे, Simon Commission के सामने उठाएँगे, कहेंगे हमें डिप्रेस क्लास। तो हिज पॉइंट इज कि जो हिंदू कम्युनिटी है, राइट, नॉर्मली लोग कहते हैं कि हिंदू कम्युनिटी में ही डिप्रेस कम्युनिटी भी है, अनटचेबल्स भी हैं, बट, बट इनका मानना है, अंबेडकर जी का मानना है कि ऐसा नहीं है। In fact he says, he says कि भाई जो है, जो हिंदू कम्युनिटी है वो अलग है, एंड जो डिप्रेस क्लास है वो एक्चुअली एक माइनॉरिटी है। डिप्रेस क्लास एक माइनॉरिटी है जो, जो फेस करती है educational backwardness, right, educational backwardness face कर रही है, इकोनॉमिकली पुअर है, इकोनॉमिकली पुअर है, राइट, प्लस सोशल एनस्लेवमेंट है, जो है उनको लो कास्ट माना जा रहा है, लो कास्ट से भी नीचे माना जा रहा है, तो सोशल इंस्लेवमेंट है, स्लेवरी की तरह बिहेव होता है, सोशल एनस्लेवमेंट, राइट, है ना, सोशल एनस्लेवमेंट है। Plus, plus now, now you can say because of all these things there is huge, you can say political disparity या पॉलिटिकल डिसेबिलिटी। ये आपका मेंस के लिए अच्छा पॉइंट है, डिसेबिलिटी। तो this is the thought of Ambedkar कि depress class actually Hindu community का पार्ट आप मत ट्रीट करिए, राइट, है ना, क्योंकि, क्योंकि वो उनकी अलग कंडीशंस हैं, अलग सिचुएशंस हैं, and that is the reason treat them as a minority, right, है ना, एक सेपरेट माइनॉरिटी की तरह आप ट्रीट करिए, माइनॉरिटी जो कि हिंदू उसका पार्ट नहीं है, ये सेपरेट है, इस तरह से यहां पे ट्रीटमेंट होना चाहिए, राइट। तो सेपरेट माइनॉरिटीज की तरह यहां पे ट्रीट होना चाहिए। This is something, this is something he has advocated. Now what he saying कि हाँ यहां पे ही इज आस्किंग फॉर कि हाँ we should provide some political protection. तो कैसे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे, वापस आते हैं। तो अंबेडकर जी कहते हैं कि now we should have this idea of separate electorates, जो कि ऑलरेडी मुस्लिम्स के लिए था। वो कहते हैं कि हाँ देखो, या तो रिजर्वेशन दे दो, रिजर्वेशन दे दो, नॉर्मल रिजर्वेशन अगर आप यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी दे रहे हैं, हर किसी को अगर वोटिंग हक है तो in that case universal adult franchise apply कर लो, राइट, तब तो आप हमें रिजर्वेशन दे देना। लेकिन अगर आप ये अप्लाई नहीं कर रहे, हर किसी के पास वोटिंग का हक नहीं है, अगर अनटचेबल्स के पास, डिप्रेस क्लास के पास वोटिंग का हक ही नहीं है, तो फिर क्या ही फायदा। तो in that case we need separate electorate हर जगह, राइट, है ना, कि हमें सीटें मिलनी चाहिए सेपरेट इलेक्टोरेट, जैसे मुस्लिम्स के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट्स है, वैसे ही हमारे लिए भी सेपरेट इलेक्टोरेट्स, हम जो है डिप्रेस क्लास के लिए भी सेपरेट इलेक्टोरेट्स होने चाहिए।
इसके साथ साथ एजुकेशन वगैरह पे भी आपको काम करना चाहिए, राइट। बाकी सपोर्ट, एजुकेशन, जॉब, इन सब चीजों में भी डिप्रेस क्लास को हेल्प करना चाहिए। बट, बट जो है, uh, you know, depress, depress class को आप हेल्प करिए इन, ये भी लिख लेते हैं। तो ही इज डिमांडिंग कि depress class should be supported with respect to education, education, jobs में कुछ रिजर्वेशन होना चाहिए, सपोर्ट होना चाहिए, इंक्लूडिंग सिविल सर्विसेज, राइट। तभी, तभी upliftment of the depressed class, upliftment of the untouchables possible है। तो ये जो आइडिया था, ये जो थॉट प्रोसेस था, ये अंबेडकर ने सजेस्ट किया कि हाँ भाई dyarchy at the centre, provincial autonomy, separate electorates for the depressed classes और universal adult franchise. This is something Ambedkar ji has suggested, Bhimrao Ambedkar ji has suggested to, to जो है, Simon Commission, राइट। नाउ, नाउ तो Simon Commission हमने समझा कि हाँ क्या बातें जो है अंबेडकर जी ने रखी। नाउ लेट्स टॉक अबाउट कि Simon Commission को क्या बातें समझ में आई। तो फाइनली Simon Commission की रिपोर्ट आएगी 1930 में। 1930 में, 1930 में Simon Commission की रिपोर्ट आएगी 1930। तो टेक्निकली काफी बाद में रिपोर्ट आ रही है, जब तक रिपोर्ट आएगी तब तक इसकी कोई बहुत वैल्यू रह नहीं जाएगी। But UPSC may ask, have already asked once, है ना, कि हाँ Simon Commission जो है, आ, you know, uh, Simon Commission की ये रेगु-, जो है रिकमेंडेशंस थी नहीं थी समथिंग, है ना। तो that's how it is important to know कि हाँ जो है क्या कहा Simon Commission ने। तो Simon Commission का टेक समझते हैं, इससे हमें ये समझ में आएगा कि अंग्रेज किस हद तक हमें क्या देने वाले थे, फिर इवेंचुअली क्या मिलेगा वो बाद में देखेंगे, राइट, है ना, कि Simon Commission हमें क्या देने वाला था, इस बात को समझते हैं। नाउ जैसा कि अंबेडकर जी ने सजेस्ट किया था कि डायआर्की एट द सेंटर हटा देना चाहिए, abolition of dyarchy, sorry, dyarchy at the provinces हटा देना चाहिए, तो इन्होंने भी यही कहा कि हाँ डायआर्की प्रोविंसेस में हटा देनी चाहिए। तो here they have also asked for कि प्रोविंसेस में ऑटोनॉमी होनी चाहिए। अब हम लोग बात कर रहे हैं कि Simon Commission एक्चुअली क्या कह के गया। Simon Commission report recommendations 1930 में है, ये बहुत बाद में आ रही है, राइट, है ना। अब 1927-28 में आए, 1930 में जो है ये रिपोर्ट्स आ रही है। बट इन रिपोर्ट विल फाइंड कि they are talking about provincial autonomy, मतलब कि रिजर्व सब्जेक्ट को ट्रांसफर सब्जेक्ट बना दो, मतलब सब कुछ ट्रांसफर कर दो, डायआर्की यहां से हटा दो, राइट, अपने आप डायआर्की हट जाएगी अगर प्रोविंशियल ऑटोनॉमी आ जाएगी। तो this is they have suggested कि हाँ प्रोविंशियल ऑटोनॉमी क्या उन्होंने भी सजेस्ट करा है? यस, उन्होंने भी सजेस्ट किया है provincial autonomy. Other than this वो कह रहे हैं कि जो गवर्नर है, तो इस प्रोविंशियल ऑटोनॉमी में इस गवर्नर के पास डिस्क्रिशनरी पावर होनी चाहिए, तो इसकी पावर बढ़ा दी।
कि ठीक है प्रोविंशियल ऑटोनॉमी है, बट गवर्नर अगर चाहे तो इसके ऊपर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंट्रोल स्थापित कर सकता है, राइट, ताकि, ताकि अंग्रेजों के हिसाब से वो सरकार चला सके। तो हाँ ठीक है ऑटोनॉमी है, नॉर्मल अगर सब कुछ चलता रहेगा तो इंडियंस ही हैंडल करेंगे, they will be responsible to the legislature as usual, but, but governor के पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिस्क्रिशनरी पावर्स होंगी, यस डिस्क्रिशनरी पावर्स होंगी, एक्स्ट्रा पावर्स उसके पास होंगी, ऐसा कहा गया, right. Then, then, then they are saying कि हाँ जो है सेंटर पे कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी देंगे, parliamentary responsibility at the centre, यानी दयारकी एट द सेंटर जैसा कुछ भी, कोई भी, कोई भी power transfer at the centre से मना कर दिया, राइट। तो कोई भी दयारकी एट द सेंटर ये नहीं देंगे, राइट, ऐसा कुछ भी यहां पे नहीं होने वाला है। दैट मीन्स कि हाँ यहां की दयारकी इन्होंने मना कर दी, दयारकी ना, इसको स्प्लिट करना ट्रांसफर्ड रिजर्व में नहीं, राइट, ये सब कुछ नहीं हो रहा। सेंटर में हम, हमारे साथ वो कोई भी पावर शेयर करने को यहां पे रेडी नहीं है, राइट, है ना, कि हाँ कह रहे हैं नहीं नहीं ये सब नहीं करेंगे, तो सेंटर में हमें कुछ पावर नहीं दे रहे, बाकी गवर्नर जनरल अपना कैबिनेट वगैरह अपॉइंट कर सकता है, that's okay. Plus separate communal electorate, तो उन्हें बी आर अंबेडकर जी की बात समझ में आ गई और उन्होंने कहा कि हाँ सेपरेट कम्युनल इलेक्टोरेट होने चाहिए, इसको और एक्सटेंड करने की जरूरत है, राइट, है ना। तो कह रहे हैं कि हाँ जो है सेपरेट कम्युनल इलेक्टोरेट लेकर आइए, तो they are they are supporting separate electorate specially because communal tension बहुत है। वो कह रहे हैं कि जब तक कम्युनल टेंशन है तब तक कम से कम सेपरेट इलेक्टोरेट का प्रोविजन होना चाहिए। मुस्लिम्स की कुछ एलोकेटेड सीट्स होनी चाहिए, सिखों की कुछ एलोकेटेड सीट्स होनी चाहिए, बाकी माइनॉरिटीज में भी डिप्रेस क्लास एज वेल, तो डिप्रेस क्लास की भी कुछ सेपरेट इलेक्टोरेट्स होने चाहिए, है सेपरेट सीटें होनी चाहिए, रिजर्व सीटें इस तरह की यहाँ पे होना चाहिए, राइट। नाउ तो सेपरेट इलेक्टोरेट, तो सेपरेट इलेक्टोरेट को उन्होंने यह सपोर्ट किया, या सेपरेट इलेक्टोरेट को उन्होंने सपोर्ट किया। क्या इंडिया फिट है उनके हिसाब से यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी के लिए? देखिए नहीं, इन्होंने कहा नहीं भाई इंडिया फिट नहीं है अभी universal adult franchisee, universal adult franchisee हर किसी को वोटिंग पावर दी जा सकती है। दे विल से ना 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 अभी भैया इस लायक जो है इंडिया नहीं हुआ है, ऐसा ये लोग मानते हैं, राइट, है ना, कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी के लिए मना कर दिया कि हाँ ये जो है हम नहीं दे पाएंगे, अभी वक्त जो है ठीक नहीं। Plus they are also saying कि इंडियन आर्मी को इंडियनाइज कर देना चाहिए। एक फेडरेशन की बात है जो 1935 में आएगा, बट वो कह रहे हैं कि फेडरेशन के लिए अभी हम लोग रेडी नहीं, आइडिया अच्छा है, federation is a good idea but we are not ready for that idea. तो इंडियनाइजेशन ऑफ आर्मी है, देन कह रहे हैं कि फेडरेशन आगे कभी हो पाए तो कर देना। प्लस एक और बात जो उन्होंने कही, इन्होंने कहा कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस और बलूचिस्तान, इसमें थोड़े रिफॉर्म की जरूरत है, राइट, है ना, बलूचिस्तान और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस। तो ये कह रहे हैं कि north west frontier province plus and Balochistan राइट, इनको, इनको जो है अपना लेजिस्लेचर भी मिलना चाहिए, प्लस सेंटर में इनके, इनके बाशिंदे भी आने चाहिए, सेंटर पे उनके भी मेंबर्स होने चाहिए। तो this is something they have propose कि हाँ एनडब्ल्यूएफपी और बलूचिस्तान के बारे में, विच मेक सेंस कि हाँ एक प्रोविंस है, राइट है ना, कि हाँ जो इस प्रोविंस को, प्रोविंस का यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। प्लस कह रहे हैं कि सिंध को बॉम्बे से सेपरेट कर दो। अब ये बड़ी प्रोमिनेंट डिमांड थी कि सिंध और बॉम्बे एक बहुत बड़ी प्रेसिडेंसी सी हो रही है Bombay, right, and it does not make sense. तो एक डिमांड बहुत प्रोमिनेंट डिमांड है कि बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो है, बॉम्बे प्रेसिडेंसी, बॉम्बे प्रेसिडेंसी में उस समय गुजरात भी आ रहा है और सिंध भी आ रहा है, तो ये डिमांड थी कि सिंध और प्लस, प्लस इंडिया में मद, ये जो है, अ, म्यांमार भी आ रहा है, राइट, बर्मा भी आ रहा है। तो एक बड़ी प्रोमिनेंट डिमांड थी कि हाँ भाई जो है बर्मा इंडिया का पार्ट नहीं होना चाहिए, है ना। वो लोग कहेंगे कि हाँ जो है ज्योग्राफिकली इसका पार्ट नहीं तो नहीं होना चाहिए, बट रियल बात ये थी कि बर्मा की जो नेशनलिस्ट मूवमेंट थी वो हमारी नेशनलिस्ट मूवमेंट के साथ कोऑर्डिनेट कर रही थी, तो अंग्रेजों को डर था कि हाँ ये दोनों मिल ना जाए। तो उन्होंने कहा एक तो डिमांड है कि बर्मा, अंग्रेजों का खुद मानना है कि बर्मा को सेपरेट कर देना चाहिए, प्लस सिंध जो है, सिंध बॉम्बे प्रेसिडेंसी के साथ मैच नहीं कर रहा, गुजरात भी मैच नहीं कर रहा, लेकिन यस सिंध जो है कम से कम अलग हो जाना चाहिए। प्लस हमने समझा कि एनडब्ल्यूएफपी और बलूचिस्तान के बारे में बात हो रही है कि हाँ उनके पास लेजिस्लेचर भी होना चाहिए और सेंटर में रिप्रेजेंटेशन भी होना चाहिए। तो यहाँ पे जो अगली बात इन्होंने रखी है कि Sindh should be, should be separated from Bombay और बर्मा को इंडिया से ही सेपरेट कर देना चाहिए, ये भी यहाँ पे ही उन्होंने डिमांड रखी है। बट जैसा कि मैंने कहा कि 1930 तक जब तक ये जो है, आएगा तब तक जो है इसकी कोई बहुत रेलेवेंस रह नहीं जाएगी। But this was all Simon commission का रिकमेंडेशन। ये बात कह रहे हैं कि सेंटर में जीरो पावर दो, इंडियंस को पावर मत दो सेंटर में कोई, जो जैसा चल रहा है वैसा चलने दो, खाली प्रोविंसेस में अभी के लिए ऑटोनॉमी दे दो, अगली बार सोचेंगे सेंटर में कुछ देने के लिए, बाकी कुछ सेंटर पर देने की जरूरत नहीं है, simon commission ऐसा मानता है, राइट है ना। प्लस ये कह रहे हैं कि हाँ सेपरेट इलेक्टोरेट को एक्सपैंड करना चाहिए, यूनिवर्सल एडेड फ्रेंचाइजी अभी नहीं देना चाहिए, एनडब्ल्यूएफपी और बलूचिस्तान के प्रोविंस की बात करी है, प्लस लेजिस्लेचर जो है, प्लस सिंध और बर्मा, ये दो सेपरेट किए हैं इन्होंने, ये और ऐड कर लेते हैं, Sindh and Burma, Sindh and Burma. So, so, so this was, this was the recommendation Simon Commission के हमने रिकमेंडेशन देख लिया है कि हाँ क्या रिकमेंडेशन Simon Commission का था। Now let's talk about final impact which is Nehru report. Right, Nehru report समझते हैं कि हाँ Nehru Report क्या कह रही है। तो आइए सब समझ-, समझते हैं कि हाँ मेन रिकमेंडेशंस Nehru Report, पहले एक्चुअली है ही क्या Nehru Report, फिर जो है मुस्लिम और हिंदू ये थोड़ा सा कम्युनल रिस्पॉन्स यहाँ पे आएंगे, क्लैशेस हमें दिखाई देंगे, this is one important thing. और फिर उसमें कुछ अमेंडमेंट प्रपोज किए हैं जिन्ना ने, आइए पूरा मुद्दा समझते हैं एग्जैक्टली क्या है Nehru Report। तो जैसा कि हमें याद आ रहा है कि बिरकिनहेड ने कहा था कि भाई हम लोग एक एग्रीड कॉन्स्टिट्यूशन तक नहीं पहुंच सकते, सक्षम नहीं है, हम लोग नहीं बना पाएंगे। तो फिर डिसाइड हुआ कि नहीं भाई ऐसे कैसे, राइट है ना, तो Nehru Report बनाई जाएगी जो कि जो है, जो कि इस बात का जवाब देगी। तो नाउ तो होता क्या है कि एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस होती है, ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हो रही है आपकी इन द मंथ ऑफ जो है मई 1928।
हमने देखा था कि हाँ भाई जो है नवंबर 1927 समवेयर, नवंबर 1927 Simon Commission का गठन हो गया था। और यहीं पे दिसंबर में हमने देखा कि हाँ एक सेशन हुआ था कांग्रेस का जिसने कहा बॉयकॉट, राइट, बॉयकॉट की बात हो गई थी दिसंबर में। प्लस, प्लस मई में क्या हो रहा है कि हाँ अगर ये चैलेंज है 1928 का मई, 1928 मई, मई में है कि हाँ अगर चैलेंज है तो भाई फिर मिलते हैं। तो एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस करी गई, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, सारी पार्टियां मिली और मिल के डिसाइड हुआ कि हाँ भाई चलो ठीक है, एक एग्रीड कॉन्स्टिट्यूशन, अगर चैलेंज है तो एक एग्रीड कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाए। तो यहाँ पे एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हो रही है जो कि, जो कि कह रही है कि मोतीलाल नेहरू जी एक कमेटी के चेयरमैन होंगे और सेक्रेटरी होंगे जवाहरलाल नेहरू, राइट। तो ये जो कमेटी क्रिएट हो रही है जिसमें M N R Motilal Nehru is the president, तो this is Motilal Nehru committee और जवाहरलाल नेहरू इसमें क्या है, उनके सेक्रेटरी हैं, उनको सपोर्ट करेंगे। तो फिलहाल फादर है मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू इस कमेटी को लीड करेंगे, राइट, है ना। तो now, now this committee has a lot of members, जैसे कि तेज बहादुर सप्रू तो लिबरल भी हैं, सुभाष चंद्र बोस भी हैं, एम एस आणे भी हैं, मंगल सिंह एंड अली इमाम शुएब कुरैशी यानी कि मुस्लिम्स भी हैं, राइट। तो ये काफी हद तक बैलेंस ही जो है एक कमेटी है जो सबके हितों का ध्यान रखते हुए सारे प्रोविजंस यहाँ पे डिसाइड करने वाली है कि हम यहाँ पे बनाएंगे, राइट। नाउ ये जो कमेटी अब डिस्कशन करेगी अब, क्योंकि, क्योंकि they are still you can say जो है नॉट ऑन द लाइंस की अभी हमें आजादी की डिमांड करनी है। हालांकि सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू दोनों ये कह रहे हैं कि अब आजादी की डिमांड करो, बट, बट हो क्या रहा है कि यहां पे बात उठ रही है कि नहीं अभी हम लोग को क्या डिमांड करनी है, अभी हमको डिमांड करनी है डोमिनियन स्टेटस की, मतलब, मतलब आजादी नहीं, अभी, अभी भी हम लोग अंग्रेजों के कंट्रोल में ही रहेंगे, अंग्रेजों के ही अंडर रहेंगे, and that is the reason they will not ask for complete independence, they will ask for dominion status, right, है ना, कि हम अंग्रेजों के साथ ही रहेंगे, उन्हीं के कॉमनवेल्थ का यानी जो भी उनकी कॉलोनीज हैं उन्हीं के साथ अभी यहां पे रहने वाले हैं। नाउ हम ये कह सकते हैं कि हाँ ये रिपोर्ट जो है आगे जाके यही जो बातें हैं ये कहीं ना कहीं फाउंडेशन बनेगी हमारे आगे आने वाले संविधान की। तो ये उस हिसाब से अगर आप समझो तो ये बताती है हमारे जो, जो है फ्रीडम फाइटर्स हैं, हमारे जो नेशनलिस्ट इस समय हैं, उनका विजन बता, बताती है कि हाँ उनका विजन कितना मैच्योर है कि उस समय वो सारी, ये सारी बातें यहाँ पे करेंगे। तो आइए देखते हैं क्या कहा nehru report में। तो nehru report में बात उठ रही है, nehru report सारे लोग बैठे बनाया गया, और nehru report में बात होती है कि भाई हम लोग बनाएंगे, पहली डिमांड करेंगे डोमिनियन स्टेटस की। डोमिनियन स्टेटस मतलब, मतलब ब्रिटिश कंट्रोल अभी भी मेंटेन्ड है, राइट, है ना। सबसे पहली बात कही जा रही है कि डोमिनियन स्टेटस जिसमें सेल्फ गवर्नमेंट है, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट है, राइट, लेकिन, लेकिन जो है अभी, अभी भी क्या है पूरी तरह से कंट्रोल मिला है नहीं। यानी टेक्निकली ये कहना चाहते हैं कि भाई एक जो वाइसरॉय होगा, वाइसरॉय, राइट, वाइसरॉय, उसकी अपना एग्जीक्यूटिव जो होगा ये सारे इंडियंस होने चाहिए, ऐसा कुछ, राइट। और प्लस जो हमारी लेजिस्लेचर है, मे बी दो हाउस लेजिस्लेचर, ये, ये जो, ये जो सारे मिनिस्टर्स हैं ये इनके, इनको रिस्पॉन्सिबल होने चाहिए, राइट। वाइसरॉय जो है वो इनकी एडवाइस पे काम करे, but viceroy should be appointed by British. तो ब्रिटेन ही अपॉइंटमेंट करेगा, क्राउन अपॉइंटमेंट करेगा, लेकिन, लेकिन वो हमारे हिसाब से पूरा यहां पे ऑपरेट करेंगे, जनता को जवाबदेह रहेंगे। This is what, this is technically dominion status. और ऐसा ही कनाडा न्यूजीलैंड में था, राइट, डोमिनियन स्टेटस। कनाडा और ऑस्ट्रेलिया की कॉलोनी में ऐसा हुआ करता था डोमिनियन स्टेटस। तो हम लोग ये डिमांड कर रहे हैं अभी कि हाँ, हम अंग्रेजों की कॉलोनी का ही पार्ट रहेंगे, ब्रिटिश ही अपॉइंट करेगा वाइसरॉय, हम उन्हीं के अंडर ही रहेंगे, बट स्टिल हमारा क्या से चलेगा, हमारा क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, हाँ भाई हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, हम ही इंडिया को गवर्न करेंगे। तो टेक्निकली ये डिमांड यहां पे रखी जा रही है। दूसरा, सेपरेट इलेक्टोरेट जो चला आ रहा था, जो मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया था, इन्होंने कहा कि सेपरेट इलेक्टोरेट का प्रोविजन जो है हटा देना चाहिए। तो कह रहे हैं कि सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं, इनफैक्ट सेपरेट को काट के क्या कर दीजिए साहब, आप कर दीजिए ज्वाइंट इलेक्टोरेट्स, ज्वाइंट इलेक्टोरेट्स कर दीजिए। मतलब, मतलब कि हाँ, हाँ मान लो कि हाँ कोई लेट से जो है कॉन्स्टिट्यूएंसी है, राइट, डिक्लेयर हो गया कि हाँ जो है ये लेट से, लेट से मुस्लिम कॉन्स्टिट्यूएंसी है, तो यहां से जो इलेक्ट होगा वो कोई मुस्लिम कैंडिडेट ही होगा माना, लेकिन जो वोट देगा, वोट, वोट सब कोई देगा। तो ज्वाइंट इलेक्टोरेट में ऐसा नहीं होगा कि हाँ खाली मुस्लिम मुस्लिम्स को वोट देंगे, उसमें ऐसा होगा कि ऑल वोटेड बाय ऑल, और जो सेलेक्ट होगा, जो कैंडिडेट होंगे वो मुस्लिम्स ही होंगे। तो सिलेक्शन फाइनली किसी मुस्लिम का ही होगा, but it will be selected by all. इससे क्या होगा, हिंदू मुस्लिम यूनिटी बढ़ेगी, राइट है ना, कम्युनल टेंशन कम होगी, कम्युनल हार्मनी आएगी। तो आइडिया अच्छा है ज्वाइंट इलेक्टोरेट का। तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई, अगर आपको देना ही है तो आप सेपरेट इलेक्टोरेट मत दीजिए, हमको ज्वाइंट इलेक्टोरेट दीजिए, ताकि, ताकि जो है इस तरह की यूनिटी बनी रहे, राइट। प्लस, प्लस बात उठी कि हाँ जहां भी माइनॉरिटी है, जहां भी कोई कम्युनिटी या मुस्लिम्स अगर हम कहें यहां पे, तो मुस्लिम्स अगर माइनॉरिटी हैं किसी भी जगह, तो वहां पर उनके प्रपोर्शन जो है, जहां पे भी माइनॉरिटी है वहां पे जो है रिजर्वेशन की बात कही इन्होंने, राइट, कि मुस्लिम्स एट द सेंटर। तो कह रहे हैं कि demand for joint electorates with reservation of seats for the Muslims at the center and provinces where they were in minority, proportion to the Muslim population, there, there with, there with right to contest additional seats. Right, है ना कि वहां पे आप इस तरह का कोई रिजर्वेशन वगैरह प्रोवाइड कर सकते हैं। तीसरी बात इन्होंने रखी लिंग्विस्टिक प्रोविंसेस की। लिंग्विस्टिक प्रोविंसेस मतलब लिंग्विस्टिक प्रोविंसेस ये कह रहे हैं कि अभी जो देखो इंडिया का मैप दिख रहा है हमको, इंडिया का मैप हमको दिख रहा है कि भाई लेट्स से ये पूरा बॉम्बे प्रेसिडेंसी है, राइट, ये पूरा मद्रास प्रेसिडेंसी है। कह रहे हैं ना ना ना, इसे लैंग्वेज के बेसिस पे प्रोविंसेस क्रिएट करिए। फॉर एग्जांपल कर्नाटका होना चाहिए, महाराष्ट्र होना चाहिए, गुजरात होना चाहिए, तमिल होना चाहिए, आंध्रा होना चाहिए, ये सब आपने मर्ज कर रखा है। तो उससे क्या हो रहा है कि हाँ बहुत बहुत स्मूथ नहीं है जो है यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन ओवरऑल, राइट। तो दैट इज द रीजन कि बेटर होगा कि इसी मूव टू लिंग्विस्टिक प्रोविंसेस का आइडिया।
तो यहाँ पे इन्होंने कहा डोमिनियन स्टेटस की डिमांड करी, ज्वाइंट इलेक्टोरेट की डिमांड करी, लिंग्विस्टिक प्रोविंसेस की बात करी, प्लस इन्होंने फंडामेंटल राइट्स की भी बात रखी यहाँ पे, राइट। तो 19 फंडामेंटल राइट जैसे कि universal franchise, right, adult franchise, वो महिलाओं के लिए हक, प्लस जो है ट्रेड यूनियन वगैरह बनाने का हक, तो फंडामेंटल राइट्स, तो 19 फंडामेंटल राइट्स, क्या ये काबिल तारीफ है कि हाँ इस समय हमने फोकस किया कि खाली आज़ादी नहीं, आज़ादी सही मायने में होगी जब लोग आज़ाद होंगे। फंडामेंटल राइट्स की बात भी रखी यहाँ पे, फंडामेंटल राइट्स टोटल 19 राइट्स की यहां पे बात करें, राइट। तो चार मेन मुद्दे ये हो गए, तो ये हमने समझा। इसके आगे इसके आगे उन्होंने बात रखी कि भाई सरकार कैसी दिखेगी, ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट ले रही है, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, इसका सेटअप भी उन्होंने बताया कि किस तरीके का होगा। तो जैसा कि मैंने आपको दिखाया था, तो ये कह रहे हैं ओवरऑल कि भाई एक वाइसरॉय होंगे, viceroy viceroy will be selected by और अपॉइंटेड बाय क्राउन, तो क्राउन उनका अपॉइंटमेंट करेंगे, एक बात। बट सैलरी जो है, सैलरी इंडियन रेवेन्यू से जाएगी, मतलब पैसा हम देंगे इनको ताकि लॉयल्टी हमारी तरफ रहे, राइट। तो सैलरी जो जाएगी इनको, भले अपॉइंटमेंट उधर से हो रहा है, बट ये नहीं कि वो उनका एम्प्लॉय है, उनसे पैसे ले रहा है तो उन्हीं की सुनेगा ना, हमसे पैसे लेगा और हमारी सुनेगा, राइट। तो यहां पे बात हो रही है कि responsible government at the centre पे अगर हम बात करें तो वाइसरॉय का जो अपॉइंटमेंट है, राइट, सेंट्रल गवर्नमेंट में हेड जो गवर्नर जनरल है appointed by the British government होना चाहिए, लेकिन paid out of Indian revenue होना चाहिए। प्लस प्लस यहां पे बात हो रही है कि जो उसका एग्जीक्यूटिव काउंसिल है कंसिस्टिंग कंसिस्टिंग ऑफ इंडियंस, तो यहां पे जो जो उनका जो है एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, कैबिनेट मिनिस्ट्री, एग्जीक्यूटिव काउंसिल, इनकी एड एंड एडवाइस पे, जैसे कि आज आज जो है प्रेसिडेंट जो है aid and advice of the ministers पे काम करते हैं, राइट। तो एड एंड एडवाइस पे ही शुड ऑपरेट, अपनी मर्जी से नहीं, ऐसा कोई डिस्क्रिशनरी पावर वगैरह नहीं, जैसा भी एग्जीक्यूटिव यहां पे एडवाइस कर रहे हैं वो जो है उस हिसाब से यहां पे ऑपरेट करेगा। तो उससे क्या होगा, हमारा कहा माना जाएगा, हम जो कहेंगे वो मानेगा वो, राइट। प्लस प्लस बात उठ रही कि हाँ यहाँ पे बाई कैमरल लेजिस्लेचर पार्लियामेंट होना चाहिए, राइट है ना। तो बाई कैमरल लेजिस्लेचर की बात हो रही है, तो बाई कैमरल लेजिस्लेचर में अगेन एक घर है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, राइट है ना, एक हाउस ये है और दूसरा सेनेट। तो यहां पे इन्होंने दो हाउस सजेस्ट करे, एक लोकसभा टाइप का representatives, house of representatives, right, एक हाउस ये होगा, राइट, और सिमिलरली दूसरा हाउस क्या होगा, जैसे कि राज्यसभा, सेनेट, सेनेट, इसमें होंगे 500 मेंबर 5 साल के लिए और इसमें होंगे 200 मेंबर 7 साल के लिए, 7 इयर्स। ये जो सिलेक्शन होगा ये प्रोविंस, जैसे आज जो है राज्यसभा में सारे लोग कहां से आते हैं, स्टेट से आते हैं, राइट, यूपी से इतने लोग आ रहे हैं, जो है लेट से कर्नाटका से उतने लोग आ रहे हैं, तो वैसे यहां जो सिलेक्शन होगा वो लेजिस्लेचर द्वारा होगा। यही देखो हमारा संविधान भी आज ऐसे ही बना हुआ है ना रफली, राइट। तो यहां पे कह रहे हैं कि हाँ लेजिस्लेचर द्वारा, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर द्वारा ये सीटें भरी जाएंगी।
प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स यहां पे कैंडिडेट भेजेंगे। और यहां पे क्या होगा, यहां पे डायरेक्ट इलेक्शन होगा, जनता इलेक्ट करेगी, जैसे अभी लोकसभा के इलेक्शन होते हैं, डायरेक्ट इलेक्शन। तो मैं कह रहा हूं कि काफी हद तक जो आज हमारा सिस्टम है हम उसी की बात कर रहे हैं। Nehru report में ऑलमोस्ट उसी सिस्टम को यहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं कि ऐसा ही सिस्टम हम लोग क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट, है ना। तो 500 जो है house of representatives, similarly senate की हमने बात करी, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर द्वारा जो है 7 साल का overall tenure, right. Plus provincial में भी बात करी कि प्रोविंशियल में भी ऐसे ही लेजिस्लेचर होंगे 5 साल के लिए, right, headed by the governor acting on the advice of the provincial executive council. मतलब कि वहां भी ऐसा ही responsible government, same setup, same setup कि हाँ भाई वहां भी अपना एक जो है गवर्नर होगा, गवर्नर होगा, उसकी एग्जीक्यूटिव होगा, एड एंड एडवाइस पे काम करेगा, इसका भी अपना लेजिस्लेचर होगा, एटसेट्रा एटसेट्रा। सेम ऐसा ही सेटअप जो है आपका प्रोविंसेस में भी होना चाहिए। तो सेंटर में भी और स्टेट्स में भी इस तरह का सेटअप ये मोतीलाल नेहरू जी की रिपोर्ट में लिखा हुआ था, राइट, है ना। तो प्रॉपर पार्लियामेंट का सेटअप भी उन्होंने बताया कि हाँ इस तरीके का सेटअप यहाँ पे होना चाहिए। इसके अलावा एडिशनली, एडिशनली जो है जो माइनॉरिटी राइट्स हैं, right, cultural and religious interest of the Muslims minority right, ये प्लस, प्लस स्टेट और रिलीजन को डिसोशिएट किया जाए, राइट, स्टेट और रिलीजन अलग अलग होना चाहिए। तो technically they are also talking about, एक तो पार्लियामेंट की हमने बात करी तो डोमिनियन स्टेटस और उसके साथ पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर ये भी बताया, प्लस, प्लस माइनॉरिटी राइट्स की बात करी, minority cultural rights and all, and finally ये भी कहा कि हाँ स्टेट और रिलीजन दोनों अलग अलग रहेंगे, ये दोनों आपस में एक दूसरे में जो है इंटरफेयर नहीं करेंगे, राइट, विच शोज कि हाँ ऐसा कोई जो है हमारे इंडिया का कोई स्टेट रिलीजन टाइप का नहीं होगा, इंडिया का कोई रिलीजन नहीं होगा, सारे धर्म के लोग यहाँ रहेंगे, सबको जो है सबको बराबर इज्जत मिलेगी। तो this is something Nehru report has portrayed. Now this shows कि you know how mature are जो है लीडर्स वर, कि हाँ इस समय 1928 में भी यही समझो, यही ऐसी ही बातें सारी संविधान में लिखी हुई हैं। तो सोचो 1928 में ही ऐसा कुछ सोच लिया गया था कि हाँ हमें ऐसा भारत चाहिए, राइट, है ना, जिसमें सबका हक है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी है। वापस अगर देखो, राइट, तो अगेन डोमिनियन स्टेटस तो अभी मजबूरी है क्योंकि फ्रीडम तो हमने सोचा नहीं अभी, है ना, बट फिर भी, फिर भी पार्लियामेंट स्ट्रक्चर अगर आप देखिए तो हम ऐसा ही सोच रहे हैं, आज भी ऐसा ही एग्जिस्ट कर रहा है ऑलमोस्ट। ज्वाइंट इलेक्टोरेट की बात करिए, बोला विभाजन हो रहा है, है ना, जो है, आ, जो है फूट पड़ रही है, डिवाइड एंड रूल हो रहा है, तो ना वी शुड हैव कम से कम ज्वाइंट इलेक्टोरेट, ये कम से कम थोड़ा हार्मनी लेकर आएगा, हम लोग एक दूसरे से जो है कोऑर्डिनेट कर पाएंगे। लिंग्विस्टिक प्रोविंसेस की बात करी, फंडामेंटल राइट्स की बात करी, माइनॉरिटी राइट्स की बात करी और स्टेट और रिलीजन को दोनों अलग अलग रखने की बात करी। ये सारी बातें रखी गई कहां पे, Nehru report में। नाउ तो नाउ अब क्या है कि Nehru report तो ठीक है, बट अब इस, इसमें क्या हो रहा है कि अब इसमें दो वर्ग बटे हुए हैं, राइट, है ना, दो ग्रुप है। समझो अब इस सवाल को समझो कि अब ये जो Nehru report है Nehru report. अब एक वर्ग है इसमें मुस्लिम लीग, इसमें देख रही कि हमको क्या मिलेगा। मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग वो नेगोशिएट करना चाहती है कि हाँ हम ठीक है ज्वाइंट फ्रंट कर लेंगे, हम आपसे मिल जाएंगे, बट nehru report में मुस्लिम इंटरेस्ट या फिर जो है मुस्लिम लीग के हिसाब से जो इंटरेस्ट है वो क्या जो है यहां पे हैम्पर हो रहे हैं या माने गए, ये इंपॉर्टेंट है, राइट। दूसरी बात, दूसरी बात हिंदू महासभा, हिंदू महासभा, हिंदू महासभा का भी मानना है कि हाँ जो हिंदू इंटरेस्ट है ये यहां पे जो है फुलफिल हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, दोनों एंगल यहां पे क्रिएट हो रहे हैं। तो nehru report इन दोनों के बीच में जो है थोड़ा सा जो है डगमगा रही है, राइट, है ना, कि हाँ जो है इनकी बात मानी जाए या इनकी बात मानी जाए। नाउ इससे भी पहला सवाल यह है कि अब तक nehru report, nehru report में हमने पढ़ा कि they are talking about joint electorate, joint electorate, correct, joint electorate. But हमको याद आया कि मुस्लिम लीग या फिर Muslims already had separate electorate 1909 में, तो उनके पास तो ये प्रिविलेज ऑलरेडी है। तो ये बताओ nehru report अगर ज्वाइंट इलेक्टोरेट कहेगा तो क्या ये तुरंत ना नहीं कह देंगे? कहीं क्यों मान ले तुम्हारा हम ज्वाइंट इलेक्टोरेट, राइट, हमारा सेपरेट इलेक्टोरेट जब ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, राइट, तो इन दैट केस ये ज्वाइंट इलेक्टोरेट का प्रोविजन हम क्यों माने, राइट। सवाल कैसे एग्जिस्ट हो सकता, सोचा भी कैसे आपने कि हम गिव अप कर देंगे अपना ज्वाइंट इलेक्टोरेट, सेपरेट इलेक्टोरेट, आपका दिया हुआ ज्वाइंट इलेक्टोरेट हम ले लेंगे, राइट। अब ये बात बहुत अजीब है कि nehru report अपने मन से ऐसा कर देगा क्या? नाउ अब हमें पता चलेगा कि नहीं नहीं नहीं, रुको रुको रुको, एक्चुअली क्या है कि मुस्लिम लीग में अगर हम देखें तो मुस्लिम लीग ऑलरेडी इनकी 1927 में दिल्ली में एक मीटिंग हुई, दिल्ली में कुछ लीडर्स मिले और इन्होंने कुछ कुछ जो है यहाँ पे अपनी बातें रखी कि हमारी कुछ डिमांड्स हैं और अगर हमारी डिमांड फुलफिल हो जाए तो हम इस तरह के किसी भी नेगोशिएशन के लिए एग्री कर रहे हैं, राइट। इसी को कहा जाता है दिल्ली प्रपोजल। जरा इस प्रपोजल को समझते हैं कि nehru report बनने से पहले 1927 में ही ये शुरू हुआ काम, मई 1928 में, 1928 में, राइट। टाइमलाइन पे अगर वापस आए एक बारी तो हमें समझ में आएगा कि हाँ ये nehru report की जो बातें शुरू हो रही हैं इसके पहले यहीं पर, यहीं पर एक और मुद्दा भी उठा है, which is, which is Muslim League का दिल्ली प्रपोजल। और ये कौन लीड कर रहा है? ये जिन्ना वाला लीड कर रहा है ग्रुप। तो जिन्ना इसको लीड कर रहे हैं कि हाँ भाई ठीक है, हमारी तरफ से एक प्रपोजल है ताकि ऐसा कुछ नेगोशिएशन पॉसिबल हो सके, ये nehru report एक्चुअली बन सके, तो उसके लिए पहले से ही हम आपको कुछ बातें बता देते हैं। तो एक दिल्ली प्रपोजल आया था फ्रॉम द साइड्स ऑफ जो है मुस्लिम लीग या फिर जिन्ना। आइए समझते हैं इस बात को कि दिल्ली प्रपोजल क्या कहता है।
तो मुस्लिम लीग, तो Delhi proposal of the Muslim League, तो दिसंबर 1927 में ऑलरेडी मुस्लिम लीग की एक मीटिंग हुई और मुस्लिम लीग ने कुछ बातें यहाँ पे कही कि अगर आप ये लोग ये बातें मान लो तो हम आपके साथ हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। आइए समझते हैं क्या बातें मानने को कहा। तो सो उन्होंने कहा कि भाई जो है ज्वाइंट इलेक्टोरेट, देखिए खुद ही कहा कि ज्वाइंट इलेक्टोरेट के लिए हम एग्री कर रहे हैं, समझ रहे हैं, हमारी दुविधा यहीं दूर हो गई कि एक्चुअली पहले ही ये बात उन्होंने खुद ही कह दी थी कि हम सेपरेट इलेक्टोरेट यहां पे हटा दो, हम इसको गिव अप कर रहे हैं और हम जो है क्या ले रहे हैं, ज्वाइंट इलेक्टोरेट ले रहे हैं, सारे लोग मिलजुल के रहेंगे, भाई भाई की तरह रहेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं, हमें अच्छा लगा, वेरी गुड, राइट है ना, कि हाँ ज्वाइंट इलेक्टोरेट खुद ही, यही तो दुविधा थी कि कैसे माने, राइट, बट ये प्रॉब्लम एक्चुअली सॉल्व हो चुकी थी ऑलरेडी। बट जब कोई कोई प्रिविलेज सबमिट करता है तो बदले में एक्सपेक्ट भी करता है कि हाँ उसको जो है कंपनसेट किया जाए। तो आगे की डिमांड अगर आप देखो तो what they are asking is, वो कह रहे हैं कि भाई हमको सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में, राइट, सेंट्रल लेजिस्लेचर में वन थर्ड रिप्रेजेंटेशन, यानी कि वाइसरॉय का जो यहाँ पे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली है, सेंट्रल लेजिस्लेचर लोकसभा कह लो जिसमें, उसमें उसमें जो है one third representation, one third Muslim seats होनी चाहिए। वो ज्वाइंट ही होना चाहिए, ज्वाइंट इलेक्टोरेट रखो कोई बात नहीं, बट कम से कम वन थर्ड सीट यहां पे दीजिए। अब आप कहेंगे नंबर ज्यादा है, नंबर देखो ठीक है, आप ये कह सकते हैं ज्यादा है कम है, बट ये तो प्रपोजल है ना, नेगोशिएट किया जा सकता है, पॉसिबिलिटी है, राइट। और दूसरी बात उन्होंने कुछ सबमिट भी किया है, ध्यान रखो, राइट है ना, तो जो है उसके ऊपर कुछ हमें देना पड़ेगा, वो भी समझो, है ना, नेगोशिएशन लेन देन ऐसा ही होता है। तीसरा तीसरा पॉइंट इन्होंने रखा कि तीसरा पॉइंट इनका है कि जो है मुस्लिम्स इन पंजाब और बंगाल, तो पंजाब और बंगाल में जितनी पॉपुलेशन है, राइट, उतनी प्रपोर्शन में सीटें हमको मिलनी चाहिए। ये बात समझा जाए क्या कह दिया इन्होंने। इन्होंने कहा कि बंगाल और पंजाब, राइट है ना, इतना बड़ा नहीं, इतना बड़ा, राइट, पंजाब और बंगाल, तो बंगाल में मान लो मान लो लेट से लेट से जो है 45% मुस्लिम्स हैं, मान लो पॉपुलेशन जो है 45% है, तो मतलब कि बंगाल का जो लेजिस्लेचर है उसमें 45% सीट्स मुस्लिम्स की होंगी, राइट। सिमिलरली सिमिलरली पंजाब में मान लीजिए, पंजाब में मान लीजिए कि हाँ लेट से जो है 52% मुस्लिम्स हैं, मान लीजिए, राइट, तो इसका मतलब कि लेजिस्लेचर में 52% सीट्स मुस्लिम्स की होंगी। क्या ये ज्यादा मांग लिया? अब जरा सोचो इस बात पे, जब भी हम सीट्स देते हैं किसी को या ओवरऑल सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो वो पॉपुलेशन के बेसिस पे होता है, राइट है ना, कि अगर अगर लेट से आज राज्यसभा में राज्यसभा में अगर जो है यूपी की सीटें ज्यादा हैं, UP has maximum number of seats, क्यों? क्योंकि उसकी पॉपुलेशन भी प्रोपोर्शनेटली ज्यादा है।
तो ये हमारी एक कॉमन अंडरस्टैंडिंग है कि सीट हमेशा पॉपुलेशन के प्रपोर्शन में होती है। तो अगर लेट से 45 पर 52 परसेंट मुस्लिम्स हैं तो बावन परसेंट सीट लेजिस्लेचर में मांगना नाजायज नहीं लग रहा है, राइट। आप समझ रहे हैं इस बात को कि हाँ ये बहुत नाजायज सी डिमांड नहीं है, आर्बिट्रेरी सी डिमांड नहीं है कि नहीं सरकार हम ही बनाएंगे, हम ही जो है यू नो हंड्रेड परसेंट हमारा होना चाहिए, ऐसी कोई नाजायज सी जो है डिमांड नहीं है। सिंपल सी डिमांड ये है कि जितनी हमारी पॉपुलेशन है उतनी हमको सीटें दे दीजिएगा। तो टेक्निकली वाजिब लग रहा है, ऐसा कुछ बहुत बहुत आर्बिट्रेरी कुछ नहीं मांगा है। Then then they have asked कि भाई जो है ये जो तीन मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस हैं, राइट है ना, तीन ऐसी जगह जहां पे मुस्लिम मेजॉरिटी है उसको प्रोविंस डिक्लेयर कर दीजिए आप, जैसे कि सिंध को प्रोविंस डिक्लेयर कर दीजिए, बलूचिस्तान एक प्रोविंस बना दीजिए, जैसे कि नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस बना दीजिए। तो इससे क्या होगा कि हाँ ये दो तीन जगह जो होंगी, समझिए अगेन कि हाँ ये कह रहे हैं कि हाँ जैसे सिंध हो गया, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस हो गया, बलूचिस्तान हो गया, ये क्या है, इनको मुस्लिम प्रोविंस, इनको प्रोविंस बना दीजिए तो ये मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस बन जाएंगे, राइट। इस तरह के, इस तरह का स्ट्रक्चर क्रिएट हो जाएगा। तो कहने का मतलब देखो कि मुस्लिम लीग यहाँ पे क्या ढूंढ रही है, मुस्लिम लीग चाह रही है कि जहाँ पे हम मेजॉरिटी में है, जैसे कि पंजाब और बंगाल, वहां पे हमें उतनी सीटें मिल जाएं जितनी हमारे पास, हमारे पास पॉपुलेशन है। जहां पे, जहां पे जो है you can say Muslim majority province create हो सकता है, राइट, जैसे कि north west frontier province, Balochistan, Sindh, कम से कम यहां पे मुस्लिम लीग की सरकार होगी या मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस होगा, तो कम से कम कुछ प्रोविंसेस में मुस्लिम लीग का दबदबा होगा ना। वो मुस्लिम डोमिनेटेड एरियाज हैं, मुस्लिम जो है लेड एरियाज हैं, मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंसेस हैं, अगर उनको सेपरेट करने की डिमांड है, क्या ये भी कोई बहुत गलत डिमांड है? बलूचिस्तान एक प्रोविंस बन जाए कोई गलत डिमांड है? वो ऑटोमेटिकली मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस होगा, क्या ये गलत है? नहीं। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस की हाँ ये प्रोविंस बन जाए, टेक्निकली ये ऑलरेडी मुस्लिम एरिया है, राइट है ना, मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस बन जाए, कुछ गलत है? नहीं। सेम गोज फॉर सिंध। तो टेक्निकली ये भी डिमांड ठीक ही है, इसमें कुछ बहुत ऐसा उन्होंने नहीं मांगा कि हाँ जो है यू नो एकदम आउट ऑफ द ब्लू कि हाँ दुनिया मांग रही हो, राइट है ना। तो खाली अगर एक डिमांड खाली कि सेंट्रल लेजिस्लेचर में वन थर्ड मुस्लिम्स की सीट, यही एक डिमांड थोड़ा सा हायर एंड पे है, बाकी सारी डिमांड्स लॉजिकल सी डिमांड है, इसमें कोई बहुत ऐसी डिमांड मुस्लिम लीग ने नहीं रखी। और ये सोचो दिसंबर 1927 में ये बातें सुओ मोटो अपनी मर्जी से सुपुर्द कर दिया है, हमको दे दिया है कि nehru report में ये सारी बातें इंक्लूड करिए। तो नाउ यू अंडरस्टैंड कि जो हम बात कर रहे हैं तो दिल्ली, दिल्ली प्रपोजल ऑलरेडी अपने पास है, तो ज्वाइंट इलेक्टोरेट का मुद्दा ऑलरेडी सॉर्टेड है, राइट। तो Delhi proposal is there sorted. अब बनाना इसके ऊपर nehru report बनाना है हमें, बात समझ आ रही है। अब इसके ऊपर ये बातें लिखनी है कि हाँ क्या होना चाहिए, फाइनली क्या होना चाहिए, क्योंकि मुस्लिम लीग ने अपना प्रपोजल ऑलरेडी यहां पे दे रखा है। I hope you got this point. Now, now तो ये हमने समझा मुस्लिम लीग का मुद्दा। नाउ कहानी आगे बढ़ाते हैं, ये टाइमलाइन आगे चलते हैं।
नाउ दूसरी तरफ हिंदू महासभा के अपने कुछ जो है यहाँ पे, यहाँ पे इश्यूज हैं। तो जो है हम देखेंगे, हाँ, तो हम देखेंगे कि यहाँ पे जो फाइनल nehru report आएगा इसमें, इसमें बहुत सारी बातें नहीं मानी गई, राइट, और इसीलिए, इसीलिए मुस्लिम लीग यहाँ से थोड़ा सा अलग सा होने लग सा रहा है, राइट, है ना। सो नाउ, नाउ तो अब बात क्या उठी कि यहाँ पे जो है, आ, हिंदू महासभा की बात रखते हो, हिंदू महासभा कहने लगी कि नहीं इतना हम नहीं दे सकते, राइट, है ना, इतनी बातें जो है नहीं मानी जा सकती। जैसे कि उन्होंने कहा कि पंजाब और बंगाल में हमें उतने प्रपोर्शन परसेंटेज दे दो, तो यहाँ पे काउंटर क्या था हिंदू महासभा का? हिंदू महासभा का काउंटर ये था कि भाई जब उतने परसेंटेज उनकी पॉपुलेशन है, अगर मान लो बावन परसेंट पॉपुलेशन है तो बावन परसेंट जनता वोट करेगी, और बावन परसेंट जनता वोट करेगी तो बावन परसेंट सीटें आ जाएंगी, इसके लिए अलग से आपको रिजर्वेशन देने की क्या जरूरत है? टेक्निकली जहां पे मेजॉरिटी है वहां पे रिजर्वेशन क्यों मांग रहे हो? तो हिंदू महासभा का जो है, जो है, जो टेक था, ये भी ठीक है, लॉजिकल सी बात है कि हाँ भाई अगर जितनी पॉपुलेशन है उतनी सीटें तो अपने आप आ जाएंगी ना, इसमें मांगने की क्या जरूरत है, इसमें रिजर्वेशन की क्या जरूरत है, वहां तो मेजॉरिटी है, तो जहां मेजॉरिटी होती है वहां पे थोड़ा रिजर्वेशन होता है। तो हिंदू महासभा का भी ये कहना ठीक है। प्लस हिंदू महासभा चाहती है कि यूनिटरी स्ट्रक्चर हो, सेंटर स्ट्रांग हो, प्रोविंसेस कमजोर हो, राइट, है ना, प्रोविंसेस पूरी तरह से कंट्रोल में हो सेंटर के, ऐसा चाहती है हिंदू महासभा। तो यहां पे जो हिंदू कम्युनिस्ट या हिंदू महासभा जो है जो डिमांड कर रही है वो यहां पे इस तरह की जो है काउंटर डिमांड कर रही है, which is, which is more like Hindu interest. तो सो तो नाउ दे आर सेइंग कि हाँ ज्वाइंट इलेक्टोरेट होना चाहिए, ज्वाइंट इलेक्टोरेट हर जगह होना चाहिए जहां भी मुस्लिम्स क्या है, माइनॉरिटी में है, नॉट इन मेजॉरिटी। मेजॉरिटी वाली जगह पे कोई ऐसा रिजर्वेशन वगैरह नहीं होना चाहिए, राइट। प्लस, प्लस ये कह रहे हैं कि सिंध बॉम्बे से अलग कर दिया जाए, ठीक है कर दिएगा अलग, राइट, लेकिन, लेकिन खाली तभी जब डोमिनियन स्टेटस मिल जाए, उसके पहले नहीं, राइट, है ना। And subject to weightage given to the Hindu majority in Sindh, है ना, कि हाँ जो हिंदू में जो हिंदू माइनॉरिटी है उसको भी रिजर्वेशन मिलना चाहिए सिंध में, ऐसी भी बात उन्होंने रखी। प्लस पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कह रहे हैं कि यूनिटरी स्ट्रक्चर होना चाहिए और रेजिडुअरी पावर, कुछ भी रेजिडुअल पावर है वो सारा सेंटर के पास होना चाहिए, जस्ट अ सेकंड, सेंटर के पास होना चाहिए, तो residuary power should be with the centre, ऐसा उन्होंने कहा। तो यूनिटरी पावर अगर सेंटर के पास है, मतलब यूनिटरी स्ट्रक्चर है और सेंटर अगर स्ट्रांग है तो सारे प्रोविंसेस पे सेंटर कंट्रोल कर पाएगा। तो हिंदू महासभा का बेसिकली ये डिमांड है, या जो भी लीडर्स है जो है जो हिंदू इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं या मुस्लिम लीग को काउंटर कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि हाँ माइनॉरिटी जहां पे है वहां पे दो रिजर्वेशन, प्लस, प्लस सिंध को अटैच कर देना लेकिन डोमिनियन स्टेटस मिलने के बाद, प्लस, प्लस कह रहे हैं कि यूनिटरी स्ट्रक्चर होना चाहिए और पावर जो है सारी सेंटर के पास होनी चाहिए। दिस वाज नॉट समथिंग जिसके लिए, जिसके लिए जो है जिन्ना रेडी थे। तो नाउ यहां पे हो गया डेडलॉक, राइट। जिन्ना ने, जिन्ना की मीटिंग हुई फाइनल कैलकाटा दिसंबर, तो दिसंबर 1928 में फाइनल मीटिंग। तो नाउ 1928 दिसंबर ऑल पार्टी मीटिंग हुई कि आइए भाई डिस्कस करते हैं, रिपोर्ट आ गई है, ऑल पार्टी मीटिंग। अच्छा, रिपोर्ट पहले ही टेबल हो चुकी थी, अगस्त में टेबल हो चुकी थी रिपोर्ट, राइट। तो रिपोर्ट सबके पास थी, सब लोग डिस्कस कर चुके थे, सबको पता था, ऐसा नहीं कि वहीं पे दिखाया गया, पूछा गया क्या करना है, उसके पहले ही रिपोर्ट आ चुकी थी। बट फिलहाल तो यहाँ पे कैलकाटा में मीटिंग हो रही है दिसंबर में, दिस इज एट कैलकाटा, कैलकाटा। और यहाँ पे, यहाँ पे जो है मुस्लिम लीग के कुछ क्या है रिजर्वेशन, राइट, है ना। जिन्ना, जिन्ना ने पढ़ा हुआ था ये सब, तो जिन्ना ने कहा कि देखिए गलत किया आपने, है ना, तो यहाँ पे जो है मेरे कुछ अमेंडमेंट्स हैं, मेरे कुछ फाइनल प्रपोजल्स हैं, ये मान लीजिए एंड मैं इसे एक्सेप्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे फाइनल अमेंडमेंट जिन्ना ने जो है रिपोर्ट में बोले कि कुछ चीजें वापस आप सही कर दीजिए, मैं इस रिपोर्ट के लिए एग्री कर रहा हूं। पूछा गया भाई क्या, क्या रिपोर्ट, क्या डिमांड है, इन्होंने कहा देखिए ये वाली बात तो आपने दबा ही दी, सेंट्रल लेजिस्लेचर में वन थर्ड रिप्रेजेंटेशन, ये बात कहां गई, राइट, ये बात तो है ही नहीं, ये आपको दी, आ, ये आप मुझे दे दीजिए, राइट। पहला मुद्दा यही उनकी सबसे बड़ी डिमांड भी थी बाय द वे, पीछे भी हमने समझा था कि यही डिमांड हमको हाई लग रही थी और इतनी हाई लग रही थी कि इसको जो है nehru report पर कटा दिया गया, राइट, है ना। तो जो है ये जो है इन्होंने कहा कि ये वाली डिमांड आप वन थर्ड रिप्रेजेंटेशन वाली बात हमारी मानिए, राइट, है ना, ये डिमांड आपको हमारी रखनी पड़ेगी। तो पहली बात, सबसे बड़ी डिमांड यही थी। दूसरा इन्होंने कहा देखिए बात आपकी ठीक है कि अगर बावन परसेंट जनता है तो बावन परसेंट वोट भी जो है यू नो मिल जाएंगे, बावन परसेंट सीटें भी मिल जाएंगी, सब बढ़िया, बहुत अच्छी बात लगी मुझे, सोचा आपने इतना। लेकिन, लेकिन ये बताइए बावन परसेंट सीटें तब मिलेंगी जब बावन परसेंट जनता वोट करेगी। ये तभी हो पाएगा जब यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी हो। जब तक यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी नहीं है तब तक, तब तक जो है आप ये बावन परसेंट रिजर्वेशन दे दीजिए। जिस दिन आप यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी लेकर आ जाइएगा उस दिन जो है ये अपना रिजर्वेशन हटा लीजिएगा। तो उनका पॉइंट भी ठीक था कि क्योंकि क्या है कि मुस्लिम बहुत सारे किसान हैं, राइट, उनकी, इनकी, उनकी इतनी इनकम नहीं है, तो अगर हर किसी को जो है अगर आप वोटिंग राइट इकोनॉमी के बेसिस पे देंगे, मतलब जो है हर किसी के फाइनेंशियल स्टेटस पे देंगे, तो बहुत सारे मुस्लिम्स को वोटिंग राइट नहीं मिलेगा। तो बावन परसेंट जनता कहने के लिए है, हर किसी के पास वोटिंग राइट आज की, आज की डेट में नहीं है, मतलब इस समय नहीं है, राइट। तो नाउ तो उनका पॉइंट ये था कि ठीक है दे दीजिए, जब तक यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी ना मिल जाए तब तक रिजर्वेशन दे दीजिए, फिर हटा दीजिएगा। ये बात पॉइंट तो लॉजिकल है, खाली यही वाली पहली वाली डिमांड हाई है। दूसरा कह रहे हैं कि प्रोविंसेस को इतना कमजोर मत करिए, जो रेजिडुअल पावर्स है, राइट, रेजिडुअल पावर्स प्रोविंसेस के पास कम से कम रहने दीजिए, कुछ एक्स्ट्रा पावर्स प्रोविंसेस के पास यहां पे रहने दीजिए। लॉजिकली टेक्निकली थोड़ा यहां पे नेगोशिएशन करके बात मान लेनी चाहिए थी शायद, ऐसा ऑल्टरनेट हिस्ट्री में कहते हैं कि हाँ जो है शायद यहां पे अगर बात मान लेते तो बात बन जाती, लेकिन ये बात यहां पे क्योंकि जो दूसरा साइड है, राइट, वो भी भिड़ा रहा कि नहीं देंगे नहीं देंगे नहीं हो पाएगा, तो ओवरऑल ये सारी बातें मना कर दी गई और जिन्ना का दिल टूट गया यहाँ पे, राइट। जिन्ना होता है कि अरे ऐसे कैसे, राइट, आपने सारी बातें मेरी मना कर दी, जो भी मैंने मांगा मना ही कर दिया, तो फिर क्या फायदा, खाली आपने, खाली आपने सेपरेट को ज्वाइंट कर दिया, वो आपको सुनाई दिया, बाकी जो मैंने सारी चीजें कही थी उसमें से आपने कुछ नहीं समझा है, कुछ भी नहीं माना है, तो then it is not at all logical. तो यहां से यू नो मुस्लिम लीग जो है।
Muslim League, Muslim League will be like you know जो है हमारी बात नहीं मानी गई है and they will be dissociated. और यहाँ से जिन्ना की जो you know exit हुई है, राइट, उसके बाद जिन्ना कभी वापस नहीं आएंगे। जिन्ना एग्जिट करके वहीं जो शफी फैक्शन हम लोगों ने दूसरे स्प्लिट की बात करी थी, राइट, वो जाके शफी फैक्शन में वापस मिल जाएंगे। तो मार्च 1929 you will see, या तो मार्च 1929 ये शफी फैक्शन या मुस्लिम लीग के दोनों जो स्प्लिट हुए थे दोनों वापस यहाँ पे जुड़ गए हैं, दोनों फिर से दोस्त हो गए हैं, राइट। जिन्ना यहाँ बैठे हुए हैं और हुआ है कि अब हम लोग, हम लोग, हम सारे साथ हो गए, राइट। और प्लस यहाँ पे इन्होंने अपनी 14 पॉइंट प्रोग्राम, 14 पॉइंट एजेंडा दिया है कि हमारी 14 डिमांड्स हैं। अब हम nehru report के साथ एग्री नहीं कर रहे, तो यहां पे मुस्लिम लीग पूरी तरह से डिसएग्री कर जाएगी nehru report के साथ और अपनी डिमांड यहां पे प्रस्तुत करेगी, कहेगी ना अब हमको जो है, अब ये बिल्कुल अलग डिमांड है, right, this is like extreme end. कहां पे वो ज्वाइंट इलेक्टोरेट की बात कर रहे थे, कहां वो बिल्कुल ही बाहर आ गए, कह रहे कि नहीं अब हम कुछ और ही मांगेंगे, अब हम मांगेंगे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन और इसमें रेजिडुअल पावर, रेजिडुअल पावर किसके पास है, प्रोविंसेस के पास, राइट, है ना, कि ऐसा फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए सारे प्रोविंसेस, सारे इंडियन स्टेट्स मिलकर जो है इंडिया बन रहा है और उसमें जो रेजिडुअल पावर है वो प्रोविंसेस के पास होना चाहिए। In fact provincial proper autonomy होनी चाहिए, प्रोविंसेस पावरफुल होने चाहिए, राइट, है ना, प्रोविंसेस यहां पे पावरफुल होने चाहिए। Then कह रहे हैं कि हाँ सेंटर कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं कर सकता जब तक, जब तक सारे स्टेट्स, राइट, सारे स्टेट्स इस इंडियन फेडरेशन में हाँ ना कह दें। अगेन देखो ऐसा बहुत रटना नहीं है, बट हाँ समझे रहो कि किस डायरेक्शन में जा रहा है। मैं ये नहीं कह रहा इसको रटो, जस्ट सेंस को समझो कि हाँ जिन्ना क्या कहना चाह रहे हैं, that's it, उतना ही बहुत है। प्लस कह रहे कि जितने भी लेजिस्लेचर है, जितने भी इलेक्टेड बॉडीज है, उसमें मुस्लिम्स का एडिक्वेट प्रेजेंटेशन रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए हर प्रोविंस में, without reducing a majority of Muslims in a province to a minority और इक्वालिटी, राइट, है ना, कि आप ऐसा नहीं करेंगे कि किसी प्रोविंस को बांट दें, राइट, बांट के आधा कर दें या फिर जो है उसमें किसी दूसरे प्रोविंस को मिला दें, तो प्रोविंस में पता चला मुस्लिम पहले मेजॉरिटी में थे फिर वो माइनॉरिटी में हो गए, ऐसा आप यहां पे कुछ भी नहीं कर सकते, राइट। तो ये भी मना कर दिया। प्लस सर्विसेज में, जॉब्स में, सेल्फ गवर्निंग बॉडीज में, राइट, हर जगह मुस्लिम्स का रिप्रेजेंटेशन होगा एडिक्वेट, यस। प्लस इन्होंने कहा कि जो वन थर्ड वाली डिमांड थी इन्होंने रखा कि अब तो है ही है वन थर्ड वाली डिमांड हमारी, not only, not only in central legislature बल्कि कैबिनेट में भी, राइट, है ना, कि कैबिनेट में भी, सेंटर में, प्रोविंसेस में, जहां भी हर जगह, है ना, हमारी, हमारा जो है you can say representation proper होना चाहिए, यस होना चाहिए। सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड है, अब कोई ज्वाइंट इलेक्टोरेट नहीं चाहिए, राइट। अब ये ज्वाइंट इलेक्टोरेट से दूर आ गए हैं और सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड कर रहे हैं। प्लस ये कह रहे हैं कि कोई भी बिल अगर पार्लियामेंट में आया, राइट, कोई भी बिल, टेक्निकली क्या है, he is safeguarding a minority, right, है ना, तो ही सेफगार्डिंग अ माइनॉरिटी, और उस सेफगार्ड के लिए उनको जहां जहां जितनी भी बॉडीज, पॉलिटिकल बॉडीज हो सकती है या फिर let's say executive bodies हो सकती है, तो चाहे लेजिस्लेचर हो, चाहे कैबिनेट हो, चाहे सिविल सर्विसेज हो, हर जगह प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन उनको चाहिए कि कहीं से भी एक माइनॉरिटी जो है you know दबाई ना जा सके। तो कह रहे हैं कि कोई भी बिल अगर आप लेकर आए, राइट, और उसमें three fourth of the minority जो पार्लियामेंट में बैठी है Three fourth of the minority, मतलब, मतलब अगर लेट से 50 लोग बैठे हुए हैं तो जो है, आ, मतलब, सैंतीस, साढ़े सैंतीस, अड़तीस अगर, अगर कह दें कि हाँ हम इस बिल के साथ नहीं हैं, तो इन दैट केस वो बिल पास नहीं हो सकता है, राइट है ना। तो इस तरह से क्या है, वीटो भी है, राइट है ना, कि माइनॉरिटी के पास वीटो भी है किसी भी बिल के ऊपर, किसी भी रेजोल्यूशन के ऊपर। कोई टेरिटोरियल रीडिस्ट्रीब्यूशन ऐसा नहीं होगा जैसा कि मैंने कहा कि मुस्लिम मेजॉरिटी अफेक्ट हो, चाहे वो पंजाब हो, बंगाल हो, एनडब्ल्यूएफपी हो, कहीं भी हो। अब हो क्या रहा है कि North West Frontier Province technically Muslim majority इलाका है, बट अगर आप उसको पंजाब के साथ मर्ज कर दो, जम्मू कश्मीर के साथ मर्ज कर दो, पंजाब हिमाचल वगैरह पूरा एक प्रोविंस बना दो, तो दिक्कत हो जाएगी। तो उन्होंने कहा ना, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, ऐसा कोई मर्जर वर्जर आप नहीं कर सकते, राइट। प्लस बॉम्बे को सिंध से अलग करना है, ये भी उन्होंने बात रखी। बलूचिस्तान और एनडब्ल्यूएफपी जो वहां वो भी कह के गए थे, राइट। Simon Commission आगे कहे के, कह के नहीं गए थे, राइट। तो जो है ये भी यही बात कह रहे हैं कि हाँ जो है ये यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म चाहिए, यहाँ पे प्रोविंसेस चाहिए, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर चाहिए और सेंटर में रिप्रेजेंटेशन चाहिए, ऐसा जो है रिफॉर्म यहाँ पे होना चाहिए। प्लस रिलीजियस फ्रीडम होना चाहिए सारी माइनॉरिटीज को, सारी कम्युनिटीज को, not only minorities, every community should have religious freedom, कि आप जो भी धर्म में पालन, धर्म का पालन करना चाहें आप कर सकते हैं। Plus Muslim rights in religion culture, तो माइनॉरिटी राइट्स भी पूरी तरह प्रिजर्व होने चाहिए एजुकेशन में, etcetera etcetera, all these things जो है ही हैज डिमांडेड। नाउ जैसा कि मैंने कहा, खाली सेंस समझो, रटने की जरूरत नहीं है। ये समझो कि मुस्लिम लीग अब नाराज हो चुकी है, जिन्ना नाराज हो चुके हैं, and this is the point जहां से जिन्ना कभी वापस नहीं आएंगे। अब यहां से हम धीरे धीरे पार्टीशन की तरफ बढ़ रहे हैं, पाकिस्तान की तरफ हमने, हमने जो है कदम बढ़ा दिया। यहां पे अगर जिन्ना को संभाल ले गए होते, राइट है ना, यहां पे अगर जिन्ना से कुछ नेगोशिएशन हो गया होता, सॉल्व कर दिया होता, तो शायद बात बन सकती थी, राइट। शायद, शायद ही, ऐसा जरूरी नहीं कि बात बनी जाती, लेकिन शायद एक जो है मौका है, कहते हैं कि हाँ अगर वो एक परसेंट चांस भी है डेमोक्रेसी में तो ले लेना चाहिए, है ना। That is all democracy is about, right है ना, कि अगर डेमोक्रेसी में अगर सबको लेके आप चल सकते हो, जो है इंक्लूसिव हो सकता है, राइट, पॉसिबिलिटी है, तो ले लेना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा जो है आप क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं कि हाँ हम मिस कर गए ये अपॉर्चुनिटी, और जिन्ना को यहाँ पे हमने स्ट्रेंज होने दिया, राइट, ये थोड़ी सी गलती तो हो गई, बट ये गलती यहाँ पे समझ में नहीं आती, राइट, वो आगे समझ में आती। तो Nehru Report, तो Nehru Report हमें समझ में आया। अच्छा, बाय द वे बिरकिनहेड ने कहा था कि सब, सब लोग एक साथ जो है एक, आ, मंच पे नहीं आ पाएंगे, सब लोग एग्री नहीं कर पाएंगे। बिरकिनहेड की बात ये सही होती प्रूव दिखाई या प्रूव हो रही है। हमने देखा कि हाँ मुस्लिम लीग ने मना कर दिया कि हम Nehru Report के साथ नहीं है, and not only Muslim League, हम देखेंगे बाकी लोग भी मना कर रहे हैं। हिंदू महासभा भी कह रहा है कि हाँ हम बहुत सेटिस्फाइड नहीं है Nehru Report से। जो, जो यंगस्टर्स हैं, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, वो कह रहे हैं कि डोमिनियन स्टेटस कौन मांगता है, राइट, आजादी की डिमांड होनी चाहिए, वो भी सेटिस्फाइड नहीं है जो है, Nehru Report से। But Congress unanimously will be like कि हाँ ठीक है हम सपोर्ट करते हैं Nehru Report को, बट दिल में कहीं ना कहीं हर किसी में कुछ ना कुछ जो है, एंगर है, कुछ ना कुछ यू कैन से डिसएग्रीमेंट है कि ये होता तो बेटर होता, वो होता तो बेटर होता, थोड़ा डिसएग्रीमेंट हमें देखने को मिल रहा है। तो डोमिनियन स्टेटस की डिमांड कि हम डोमिनियन स्टेटस में रहेंगे, हमें क्या चाहिए, आजादी, ऐसा चाहते हैं सुभाष चंद्र बोस जो है जवाहरलाल नेहरू। तो इनकी डिमांड जो है सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू की क्या है, आजादी की है, बट ऐसा नहीं हो रहा।
राइट। तो वो मना कर रहे डोमिनियन स्टेटस के लिए। तो यहाँ पे नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ये दोनों ही लोग जो है क्या करेंगे, अपनी एक अलग बॉडी बनाएंगे विद इन द कांग्रेस, एक लीग क्रिएट कर रहे हैं which is independence for India league. और इनका काम क्या है, इनका काम है सबको अब इंडिपेंडेंस की तरफ पुश करना, राइट, सबको मोबिलाइज करना, एक एक लीडर को पकड़ो तो समझाओगे इंडिपेंडेंस क्यों इंपॉर्टेंट है। तो ये जो इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग है ये अभी एक साल में हम देखेंगे, अभी 1928 चल रहा है, अभी एक साल में देखेंगे कि ये पूरी फिलॉसफी सबकी बदल देगा, राइट। और ये इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंस ही हमें सुनाई देने लगेगा, ये अभी हम आगे देखते हैं। तो बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल नेहरू को कि हाँ इन दोनों लोगों ने ग्राउंड वर्क ये किया है कि let us move out of dominion status, बहुत हो गया डोमिनियन स्टेटस की बातें, राइट, है ना, अब से हम लोग डोमिनियन स्टेटस की बातें नहीं करेंगे, ऐसा इन लोगों ने डिसाइड कर लिया है और किसी को करने भी नहीं देंगे ये भी डिसाइड कर लिया है। या तो this was all about Nehru report. तो हमने समझा कि हाँ nehru report आई, सबका सब सब जो है यू नो दिल में कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत डिसएग्रीमेंट, मुस्लिम लीग पूरी तरह से नाराज, मोहम्मद अली जिन्ना चले गए, लेकिन फिर भी रिपोर्ट एक्सेप्ट करी जाएगी। और ये डिस्कशन अब हम अगले उसमें कंटिन्यू करेंगे कि यहाँ से क्या हुआ, इस रिपोर्ट का क्या हुआ, एक्सेप्टेंस हुआ नहीं हुआ, है ना। तो ये सारा डिस्कशन जो है अगली क्लास में करेंगे हम लोग, राइट, कंटिन्यू करेंगे। और यहाँ पे जो है कुछ सवाल देखते हैं। तो एक सवाल है कि people of India agitated against arrival of Simon Commission, क्यों एजिटेट किया भाई, पहला सवाल। दूसरा सवाल है कि जो है फ्रीडम स्ट्रगल में आपको बताना है कि nehru report में क्या क्या था, ऐसा करके पूछा गया ऑलरेडी। तो nehru report के क्लॉजेस पूछे गए, हो सकता है किसी दिन बी आर अंबेडकर ने क्या कहा था ये पूछा जाए, simon commission की रिपोर्ट में क्या लिखा था ये भी पूछा जाए, है ना। तो इंपॉर्टेंट है ये बताना है आपको। और तीसरा एक जो है थोड़ा आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट है, है ना। ये पहले भी शायद सवाल देख चुके हैं, बट फिर भी चलिए। तो दिस वाज ऑल। बाकी हम मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में जो है कंटिन्यू करेंगे। Please do let me know कि हाँ सब सही चल रहा है, सब चंगा बढ़िया चल रही पढ़ाई, मेहनत हो रही है, राइट। और, और क्या जो है क्या कमांड आ रहा है हिस्ट्री पे, है ना, क्या कॉन्फिडेंस आ रहा है आपको कि हाँ समझ में आ रही बातें। एंड बहुत जल्दी जो है हिस्ट्री पे मॉडर्न इंडिया पे पूरी कमांड आपकी आ जाएगी। बाय द वे दूसरी एंशिएंट इंडिया वाली सीरीज राइट, वो भी मिस मत होने दीजिए, बैकलॉग मत क्रिएट करिए, वरना बाद में उसे कंप्लीट करने में दिक्कत होगा, राइट। अभी संगम तक ऑलरेडी जो है पढ़ा चुका हूँ मैं, आई थिंक हाँ संगम तक ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, तो प्लीज़ वो भी साथों साथ कंप्लीट करते हुए चलिए। बाकी मिलते हैं next class, bye, take care and good day.